हेलो एवरीवन, क्या हाल है आप सभी के। अगर आप SSC exams की तैयारी कर रहे हैं या फिर आप आगे चल के सीईटी exams देने वाले हैं तो ये समय बहुत अच्छा है अपनी तैयारी Unacademy Plus के साथ करने का। अगर आप इस समय Unacademy Plus का SSC BANK कॉम्बो चूज करते हैं दो साल का और उसमें डिस्काउंट कोड PMYT लगाते हैं तो आपको डिस्काउंट तो मिलेगा ही, उसके साथ साथ जो दो साल का प्लान है उसमें पूरा एक साल आपको एक्स्ट्रा मिल जाएगा। That is, अगर मैं दो साल का प्लान चूज करता हूँ और कोड PMYT लगाता हूँ तो उसमें मुझे तीन साल के लिए SSC कैटेगरी एंड तीन साल के लिए बैंकिंग कैटेगरी मेरे लिए पूरे तरीके खुल जाती है। इन दोनों कैटेगरीज में किसी भी एजुकेटर का कोई भी कोर्स मैं कभी भी देख सकता हूँ, कोई भी टेस्ट सीरीज लगा सकता हूँ, कोई भी मॉक टेस्ट दे सकता हूँ, कोई भी अपना डाउट क्लियरिंग सेशन में अटेंड कर सकता हूँ। सभी की सभी एजुकेटर्स की क्लास पीडीएफ हम इसमें डाउनलोड कर सकते हैं। एंड अगर मैं SSC exams की तैयारी करना चाहता हूँ सिर्फ, तो सेम तरीका आपको दो साल का प्लान चूज करना है, PMYT code लगाना है और उसमें आपको आठ महीने बिल्कुल फ्री मिल जाते हैं। That is चौबीस महीने की जगह आपको उसमें आठ महीने एक्स्ट्रा यानी बत्तीस महीने मिलते हैं। अगर आप एक साल का प्लान चूज करते हैं SSC BANK कॉम्बो का तो उसमें छह महीने फ्री हैं, that is बारह की जगह अठारह महीने मिलेंगे। एंड अगर आप एक साल का SSC का प्लान चूज करते हैं तो उसमें चार महीने फ्री हैं, that is आप अगर बारह महीने का प्लान लेते हैं तो आपको सोलह महीने मिलेंगे। इन एनी केस आप इनमें से कोई सा भी प्लान चूज करें, मैक्सिमम डिस्काउंट के लिए आपका जो कोड है वो PMYT है। इस कोड को लगा के आप अपनी तैयारी कर सकते हैं। अच्छे से अपनी तैयारी को करिए। बाकी आपसे मिलते हैं क्लासेस में। Thank you so much, God bless.
Name the gland that controls the functioning of other endocrine glands. अब सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे आंसर के अलावा और ये आती है कि एंडोक्राइन ग्लैंड का क्या मतलब है। कोई मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकता है एंडोक्राइन का क्या मतलब है? दो टाइप के ग्लैंड होते हैं, एक एंडोक्राइन होता है, एक एक्सोक्राइन होता है। डिफरेंस क्या है? एंडोक्राइन ग्लैंड क्या हार्मोन सिक्रीट करता है, क्या एंजाइम सिक्रीट करता है? चार पांच सवाल बनते हैं, सभी के सभी मैं आपको यहीं पे डिकोड करके दे दूंगा। देखो एंडोक्राइन ग्लैंड जो होता है ना, यहाँ पे एक्सो है, ये एक्स के पास आता है जेड, यानी ये एंजाइम सिक्रीट करने वाला जो है वो एक्सोक्राइन होता है। और जो हार्मोन्स को सिक्रीट करता है, हार्मोन सिक्रीट करने वाला जो ग्लैंड होता है वो एंडोक्राइन ग्लैंड कहलाता है। फटाफट से नोट करो अपने पास, और साथ साथ मुझे इसका भी आंसर दो, कौन सा ऐसा एंडोक्राइन ग्लैंड है जो कि बाकी, कौन सा ऐसा ग्लैंड है जो बाकी एंडोक्राइन ग्लैंड की फंक्शनिंग को कंट्रोल करता है। हिंट देता हूं, इसे मास्टर ग्लैंड भी बोलते हैं। इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर थ्री, पिट्यूटरी ग्लैंड। अब इससे लेके दो चार सवाल मेरे पास हैं। पिट्यूटरी ग्लैंड कहां पर लोकेटेड है? ऑप्शन नंबर ए एब्डोमेन, फटाफट से कमेंट सेक्शन में इसका आंसर दो। Option number B brain, lower part of the brain. Option C near kidneys, या option number D near lungs. A B C या डी, फटाफट से बताओ भाई।
Lower part of brain, और ब्रेन आ रहा है, मैक्सिमम लोगों का आंसर बिल्कुल सही है, ऑप्शन नंबर बी ब्रेन। देखो मैं क्लियर कर देता हूं, पिट्यूटरी ग्लैंड जो है आपके ब्रेन के पास लोकेटेड होता है, याद रखना। तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर बी होगा, जो ब्रेन आपका होता है उसके अंदर उसके पास लोकेटेड होता है पिट्यूटरी ग्लैंड। इसे मास्टर ग्लैंड भी बोला जाता है, मास्टर ग्लैंड भी बोला जाता है। मेरी कोशिश ये रहेगी सिर्फ टीसीएस के सवाल ना डिस्कस कराते हुए, टीसीएस से बहुत ज्यादा सवाल मैं आपको डिस्कस कर रहा हूं, क्योंकि देखो सवालों का पैटर्न सेम रहेगा लेकिन सवाल तो बदलेंगे। तो कोशिश ये है जितने यहाँ पे गिवन है सबको हम डिस्कस कर लेते हैं। फटाफट से बताओ एड्रीनल ग्लैंड कहां पर लोकेटेड है? एड्रीनल ग्लैंड जो है ये कहां पर लोकेटेड है, कोई मुझे बता सकता है? यही चार ऑप्शन है, फटाफट से भी कमेंट सेक्शन में आओ, मैक्सिमम लोगों ने आंसर देना है। एड्रीनल ग्लैंड कहां पर है? ए, बी, सी या डी? किडनी, नियर किडनीज, बिल्कुल सही, नियर किडनी, बिल्कुल किडनी के ऊपर, किडनी के ऊपर लोकेटेड होता है एड्रीनल ग्लैंड। जब भी आप किसी प्रॉब्लम में होते हो, जब किसी से लड़ाई हो गई, कोई डर गए, ये जितनी भी पैनिक की सिचुएशंस होती है, जो घबराने वाली सिचुएशन होती है, उसमें इससे हार्मोन सिक्रीट होता है जो आपको इंस्टेंटेनियसली रिस्पॉन्ड करने में मदद करता है। आई होप इन्फॉर्मेशन क्लियर हो गई होगी। फटाफट से आगे चलते हैं, मैं फिर से बता देता हूँ जिन्होंने अभी अभी ज्वाइन करा है, पीडीएफ की बिल्कुल भी टेंशन मत लेना, सारे पीडीएफ सारा डेटा मिल जाएगा। सेशन को अच्छे से अटेंड करो, क्योंकि देखो सिर्फ पीडीएफ लेने से काम नहीं बनता, पीडीएफ लैपटॉप मोबाइल में पड़ी रह जाती है, जो यहां सीखोगे वो एक्चुअल में अपने साथ जाएगा एग्जाम में। चलो अगला सवाल देखते हैं। Which of the following has the highest protein content per gram? बहुत बार ये सवाल पूछा जाता है। इन चारों में से बताओ सबसे ज्यादा प्रोटीन किसमें पाया जाता है? पूरे पूरे 15 सेकेंड्स हैं आपके पास। सोयाबीन, एप्पल, ग्राउंडनट या wheat? Secrete during excitement, fear, soybean. फटाफट से बताओ भाई, ऑप्शन नंबर ए आ रहा है सोयाबीन, बहुत बढ़िया। पीडीएफ के बिल्कुल कोई भी टेंशन ना ले, पीडीएफ आप सभी को मिल जाएगी। सोयाबीन इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। सोयाबीन जो होता है उसमें प्रोटीन कंटेंट बहुत ज्यादा होता है। अब देखो यहाँ ऑप्शन में SSC कभी भी आपको कंफ्यूज ये नहीं करेगा कि सोयाबीन के साथ यहाँ पे आपको एग दे दिया या मशरूम दे दिया, ऐसा कंफ्यूजन कभी भी नहीं होगा। तो आपको क्या करना है, बहुत ज्यादा इस डिबेट में नहीं जाना कि सर पर ग्राम एग, पर ग्राम सोयाबीन, पर ग्राम मशरूम, आपको कॉन्सेप्ट को समझना है। इसके साथ साथ मुझे फटाफट से कोई कमेंट सेक्शन में बता सकता है कि एप्पल में कौन सा एसिड होता है, name the acid present in the apple. फटाफट से बताओ भाई। जैसा मैंने आपको पहले बताया, this will not be simple question and answer, आपसे मैं इससे बहुत बड़े लेवल पे चीजों को डिस्कस करने वाला हूं। अगर ये सेशन पूरा देख लेते हो तो ये मान लेना जीएस का मेजर पोर्शन यहीं पर तैयार हो जाएगा, कहीं नहीं भटकना। मैलिक एसिड, मैलिक एसिड आ रहा है मैक्सिमम लोगों का आंसर, बहुत बढ़िया। एप्पल में मैलिक एसिड होता है, बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया, मैलिक एसिड, हाँ बिल्कुल सही, मार्क कर सकते हो। अगला सवाल देखते हैं फटाफट से। Which of the following is a communicable disease? Communicable disease में देखो कम्युनिकेशन आ रहा है, यानी अगर मैं आपके कांटेक्ट में हूं, आप किसी और के कांटेक्ट में गए, तो बेसिकली ये डिसीज पर्सन ए से पर्सन बी जाएगी, पर्सन बी से पर्सन सी जाएगी, पर्सन सी से पर्सन डी जाएगी, यानी ये कम्युनिकेशन से अगर आप किसी से मिलोगे, बात करोगे तो उससे ट्रांसफर हो सकती है। अब एक चीज़ ध्यान रखना, बहुत लोगों को लगता है जो अस्थमा है, अस्थमा क्योंकि आपकी रेस्पिरेटरी डिसीज है, रेस्पिरेशन से आपकी सांस की नली फेफड़ों से जुड़ी है, बहुत लोगों को लगता है कि हो सकता है ये कम्युनिकेबल हो, लेकिन ये कम्युनिकेबल नहीं होती। याद रखना डायबिटीज जो है जिसे शुगर बोलते हो जनरली, ये भी कम्युनिकेबल नहीं होती। इसका करेक्ट आंसर होगा option number C, measles. Which hormone leads to the expulsion of milk from the breast during suckling? इनमें से कौन सा ऐसा हार्मोन है जो कि मिल्क सिक्रीशन में मदद करता है? इनमें से कौन सा ऐसा हार्मोन है जो मिल्क सिक्रीशन में मदद करता है? फटाफट से बताओ भाई। प्रोजेस्ट्रॉन। अब देखो ये नाम बहुत ट्रिकी है, इस सवाल पे मैं स्टार बना रहा हूं। चारों के चारों जो हार्मोन्स है सबके सब फीमेल बॉडी से जुड़े हुए हैं, प्रोजेस्ट्रॉन, एस्ट्रोजन, ऑक्सीटोसिन, प्रोलैक्टिन। अब एक चीज मैं आपको तरीका याद दिलाता हूं, मिल्क अगर वर्ड दिख जाए, क्या मैं कह सकता हूं मिल्क का मतलब लैक्ट, लैक्ट से जुड़ा है, यानी लैक्टिक लगा दूं, लैक्टोज लगा दूं, गैलेक्टोज लगा दो, जितने भी ये लैक्ट वर्ड वाली चीजें होंगी, ये हिंट मैं आपको दे रहा हूं, ये जुड़ा होगा किसी ना किसी तरीके मिलके। मैक्सिमम केसेस में इससे ही आप आंसर को डिकोड कर सकते हो। प्रोलैक्टिन हार्मोन सीक्रीट होता है जो ब्रेस्ट से मिल्क का एक्सपल्जन होता है उस केस में। जो प्रोजेस्ट्रॉन है, एस्ट्रोजन है, ऑक्सीटोसिन है, इनका काम मिल्क सीक्रीशन से जुड़ा हुआ नहीं होता, भले ये फीमेल बॉडी में ही पाए जाते हैं। इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर 4 प्रोलैक्टिन। सभी लोग भाई एक बार फटाफट से कमेंट सेक्शन में आओ, सभी को समझ आ रहा है, कोई दिक्कत तो नहीं हो रही? आंसर होगा ऑप्शन नंबर 4। इसी टाइप से बढ़िया से सेशन अच्छे से अटेंड करो अपना, बहुत सारे सेशंस ऐसे होंगे, अपना हर एक चीज़ के नोट्स जरूर बनाने, कॉपी पेन लेके बैठा करो, सिंपली ये नहीं वीडियो देखी चले गए, हर एक चीज़ नोट करो। देखो सवाल जब बनता है ना तब याद आता है, अच्छा यार ये वहाँ पे देखा था, फायदा हो जाएगा। सीधा 2.5 नंबर का फायदा होगा, 2 नंबर मत सोचा करो, 2.5 नंबर माना करो, क्योंकि काफ़ी बार आप तुक्का भी मारोगे, तुक्का मारने पर 2 भी जाता है और आधा तो वैसे भी वो लेके जाता है। चलो बहुत बढ़िया, प्रोलैक्टिन बिल्कुल सही आंसर आ रहा है। Which cells in our body are popularly called soldiers of the human body? अब यहां पर सिर्फ एक सवाल नहीं, मैं आपसे कम से कम 2 से 3 सवाल पूछूंगा। पहले इनका आंसर दो, आपकी बॉडी के जो रक्षक हैं वो किसे बोला जाता है? इन चारों में से ऐसे कौन से हैं जिन्हें रक्षक बोला जाता है? यूसिनोफिल्स, व्हाइट ब्लड सेल्स यानी डब्ल्यूबीसी, आरबीसी यानी रेड ब्लड सेल, मैक्सिमम लोगों का आधा है डब्ल्यूबीसी, डब्ल्यूबीसी। बहुत बढ़िया, फटाफट से आओ भाई सभी लोग आंसर दो। डब्ल्यूबीसी, बिल्कुल सही। अब देखो इओसिनोफिल्स जो है और बेसोफिल्स है, ये भी आपके इनडायरेक्टली डब्ल्यूबीसी से जुड़े हैं, बट हमें जब एक जनरल टर्म वहां पे दिख रही है हम हमेशा उसे ही फॉलो करते हुए चलेंगे। WBC would be the correct answer. लेकिन सवाल यहाँ पे खत्म नहीं होता, एक अगला सवाल मैं आपको अपने पास से दे रहा हूं। सोल्जर्स को काटो और यहाँ पे लिखो medical officers. Medical officers options भी मैं आपको अपने पास से देता हूं, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, प्लेटलेट्स या फिर नन ऑफ these. Option भी मैं ही आपको दूंगा, बेफिक्र रहो, बस आंसर देते जाओ बढ़िया से। ल्यूकोसाइट्स, डब्ल्यूबीसी, ल्यूकोसाइट्स, इन चारों में से क्या आंसर होगा? Option number A RBC, B WBC, C platelets या D none of these. Platelets बिल्कुल सही जवाब। प्लेटलेट्स आ रहा है मैक्सिमम लोगों का, डब्ल्यूबीसी नहीं होगा जूली, प्लेटलेट्स होगा। मेडिकल ऑफिसर वो जो कि आपकी बॉडी का इलाज करे। देखो एक तो होता है सोल्जर जो लड़ाई करने जाता है, एक होता है जो जख्मी होता है इंसान जिसे कोई इंजरी हो जाती है, उसे ठीक करने का काम करती है प्लेटलेट्स। और क्या ये सिर्फ एक्सटर्नल इंजरी को ठीक करती है? क्या ये सिर्फ एक्सटर्नल इंजरी को ठीक करती है या फिर इंटरनल को भी ठीक करती है? पहले तो मुझे इसका आंसर दो, क्या बोथ आएगा आंसर या दो सिर्फ एक्सटर्नल आएगा? क्या ये सिर्फ एक्सटर्नल इंजरी को ठीक करता है या इंटरनल, आपकी बॉडी के अंदर किसी वजह से चोट लग गई, क्या प्लेटलेट्स उसमें काम करेगी? Both would be the correct answer. बिल्कुल मैक्सिमम केसेस में आपने सुना होगा डेंगू के केस में क्या चीज कम हो जाती है। देखो सिर्फ एक सवाल से हमने पूरा सवाल का निचोड़ निकाल दिया, जितनी पॉसिबिलिटी सबकी सब हमने यहीं पे डिस्कस कर ली। डेंगू के केस में आपने सुना होगा प्लेटलेट्स कम हो जाती है और डॉक्टर कहता है कि भैया इन्हें यहीं पे एडमिट कर दो। वो क्यों कहता है? वो इसलिए कहता है, इसका आंसर तो देखो डब्ल्यूबीसी होगा, अभी मैं आपको प्लेटलेट्स की जो बात बता रहा हूं, क्योंकि प्लेटलेट्स कम होने पे क्या है कि अगर बॉडी के अंदर इंजरी हो गई तो क्या मैं कह सकता हूं इंटरनल ब्लीडिंग होगी? क्या इंटरनल ब्लीडिंग हो सकती है? अगर इंटरनल ब्लीडिंग हो गई तो वो कहेगा, डॉक्टर कहता है कि पहले से ही इन्हें यहाँ पे अवेलेबल रखो जिससे हम एज अर्ली एज पॉसिबल इनका इलाज कर सके। ठीक है, अब ये पूरी हल्की सी अगर आपने स्टोरी सुन ली तो इससे आपको अब चाहोगे तब भी इस आंसर को आप नहीं भूल सकते। सोल्जर के केस में आपको टिक करना है डब्ल्यूबीसी, आपको मेडिकल ऑफिसर्स के केस में टिक करना है प्लेटलेट। सवाल नंबर तीसरा मैं यहीं पे बनाता हूं, ऑक्सीजन कैरियर कौन है? ऑक्सीजन को लेके जाने वाला कौन है इन तीनों में से? ऑक्सीजन कैरियर कौन है? इओसिनोफिल्स, डब्ल्यूबीसी, आरबीसी या बेसोफिल्स?
आरबीसी, आरबीसी, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। इसीनोफिल्स नहीं, प्रसंजीत इसीनोफिल्स नहीं होगा, आरबीसी होगा बिल्कुल। Red blood cells, red blood corpuscles, RBC बिल्कुल सही। इसका आंसर जिसे नहीं पता फटाफट से नोट करो, आरबीसी। आरबीसी के अंदर एक चीज पाई जाती है जिसे हीमोग्लोबिन बोलते हैं। हीमोग्लोबिन जुड़ा है एक एलिमेंट से, उस एलिमेंट का नाम आप मुझे बताएंगे। Option number A copper, option number B silver Ag, option number C iron या ऑप्शन नंबर डी गोल्ड। ये सब सवाल ये मान के चलो घूम फिर के एक सर्टेन पैटर्न है जिस पैटर्न से सवाल बनते हैं। परफेक्ट तरीका ये है, सिर्फ क्वेश्चन आंसर मत करो, पूरा पैटर्न समझ लो, बात ही खत्म। आंसर इसका होगा, देखो हीमोग्लोबिन हो, आयरन हो, आरबीसी हो, तीनों को ही एसोसिएट करा जाता है ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी से। ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी जो होती है उससे एसोसिएट करा जाता है। बहुत बढ़िया भाई, Fe हीमोग्लोबिन बिल्कुल सही। चलो आगे चलते हैं। Dash is the study of micro anatomy of cells, tissues and organs as seen through a microscope. अब यहाँ पर ट्रिक सवाल ये है कि अगर हमने सेल्स पढ़ा है तो हमने पढ़ा ऐसा साइटोलॉजी होता है, लेकिन एक बात सोचो, क्या साइटोलॉजी ऑप्शन में है? साइटोलॉजी ऑप्शन में नहीं है, तो आपको क्या करना है, जब बेस्ट ना मिले तो सेकंड बेस्ट से काम चला लो। लाइफ में कहावत है, सेकंड बेस्ट है टिश्यू ऑर्गन। आपको टिश्यू ऑर्गन दिखते ही आपने देखा हिस्टोलॉजी जो है आपके पास अवेलेबल है, यानी आपने इसे टिश्यू से एसोसिएट कर रखा है, तो इसका आंसर होगा आपका हिस्टोलॉजी। ऑप्शन नंबर वन हिस्टोलॉजी इसका आंसर होगा। अगर यहाँ पे साइटोलॉजी गिवन होता तो क्या मैं कह सकता हूं फिर ये क्वेश्चन आपका हो सकता है कि बोगस क्वेश्चन हो जाता, बिकॉज दो आंसर्स किसी तरीके आप एसोसिएट कर सकते थे कि टिश्यू से आपने हिस्टोलॉजी को करा, सेल से आपने साइटोलॉजी को करा। तो इसलिए कभी भी SSC ऐसा गुमराह नहीं करेगा कि दो ऑप्शन ऐसे डाल दिए। थोड़ा बहुत भी अगर पढ़ रखा है, पैटर्न समझ रखा है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को फॉलो कर रखा है, अपना काम बन जाएगा, बिल्कुल भी परेशान नहीं होना। आगे चलते हैं। Dash is the branch of zoology concerned with the study of amphibians. अब यहाँ पर एक नहीं बहुत सारे सवाल बनते हैं। पहले तो मुझे इसका आंसर दो कि ये जूलॉजी की कौन सी ऐसी ब्रांच है जो एम्फीबियन से डील करती है? हर्पेटोलॉजी, मॉर्फोलॉजी, एथोलॉजी या फिर mammalogy. Option number one herpetology, ethology, herpetology, फटाफट से बताओ।
फटाफट से जिन्होंने अभी अभी ज्वाइन करा भाई, हेलो गुड इवनिंग, फटाफट से आओ भाई, आंसर दो। फर्स्ट ऑप्शन आ रहा है मैक्सिमम लोगों का हर्पेटोलॉजी। अब एम्फीबियन क्या होते हैं, दूसरा सवाल मेरा ये आता है, क्या ये वो होते हैं जो कि विंटर्स एंड समर्स दोनों में, अब option number है विंटर्स एंड समर्स में जिनका ब्लड टेम्परेचर सेम रहता है, क्या ये वो होते हैं जो लैंड एंड वाटर दोनों पे रह लेते हैं, क्या ये वो होते हैं जो कोल्ड ब्लडेड होते हैं, क्या ये वो होते हैं जो हॉट ब्लडेड होते हैं? कोई मुझे इसका आंसर दे सकता है? आप बताओ, विंटर समर जिनका ब्लड टेम्परेचर सेम रहता है, लैंड एंड वाटर में रहने वाले, कोल्ड ब्लडेड या हॉट ब्लडेड? आंसर होगा लैंड एंड वाटर दोनों में रहने वाले हैं, बिल्कुल ऑप्शन नंबर बी होगा सही, लैंड एंड वाटर दोनों में रहने वाले, यानी जो ज़मीन पर और पानी पे दोनों में रह सकते हैं। एग्जाम्पल आप इसमें सबसे कॉमन जो आपने सुना होगा फ्रॉग सुना होगा। जूलॉजी जो है, क्या ये एनिमल से डील करता है या फिर ये डील करता है प्लांट्स से? 150 लिखने का है, इससे बहुत ऊपर सवाल मैं यहाँ पे आपके डिस्कस कराने वाला हूँ, बेफिक्र रहना, नंबर को छोड़ो, बस हर एक सवाल का फुल इंटेंसिटी से, इंटेंसिटी से आंसर दिए जाओ। कुछ ही पलों बाद आपको लगेगा कि आपकी तैयारी पहले से बहुत ही बढ़िया है। जूलॉजी, बॉटनी, प्लांट्स, बिल्कुल। जूलॉजी देखो, जू का मतलब एनिमल से जुड़ा हुआ है, तभी आपने सुना होगा जू जाते हो तो वहां एनिमल्स देखने जाते हो। अगर प्लांट्स की मैं बात करूंगा तो यहाँ पे बॉटनी वर्ड आ जाएगा। प्लांट्स के लिए फटाफट से नोट करो, जिसे नहीं पता, botany would be the correct word. Animals के लिए zoology would be the correct word. आगे चलते हैं, इसका आंसर हर्पेटोलॉजी होगा। जो एम्फीबियंस या जनरली जो रेप्टाइल्स होते हैं, रेप्टाइल्स की स्टडी को भी यही बोला जाता है, ध्यान में रखना, अगली बार हो सकता है सवाल पलट जाए। Dash is a scientific discipline, ये बात ध्यान रखना, स्टार बना रहा हूं, ये स्टडीज से इस बार बहुत सवाल देखने को मिले हैं कि इसकी स्टडी को क्या बोलते हैं, उसकी स्टडी को क्या बोलते हैं, ये सब चीज़ें बहुत इस बार देखने को मिली है। फटाफट से एक सवाल ये पढ़ो जिसमें plant pollen, spores, certain microscopic planktonic organisms, living fossil दोनों में ही। पीडीएफ की बिल्कुल भी टेंशन मत करना, पीडीएफ आप सभी को मिल जाएगी, बस सेशन अच्छे से अटेंड करो, जिससे जब पीडीएफ को आप रिसीव करो तो पहले से ही सारा डेटा दिमाग में हो, सिर्फ आपको पीडीएफ को रिवाइज करना पड़े, पहली बार ना पढ़ना पड़े। Plant pollen, spores, certain microscopic planktonic organisms, living में भी और डेड यानी फॉसिल फॉर्म में भी, इन सब की स्टडी को क्या बोला जाता है बताओ फटाफट से। पॉलन से ही अपना आंसर सही बन जाएगा। जो पॉलन की स्टडी होती है उसे आप सीधा सीधा बोलते हो पैलिनोलॉजी बोला जाता है उसे। डेंड्रोलॉजी अगर वर्ड आपको दिख रहा है, डेंड्रोलॉजी वर्ड अगर आपको दिख रहा है, ये किसकी स्टडी को बोलते हैं, किसकी स्टडी को बोलते हैं डेंड्रोलॉजी? मैं आपको ऑप्शन देता हूं, ये क्या फॉसिल की स्टडी को बोलते हैं, ये क्या ट्रीज की स्टडी को बोलते हैं, ये क्या रेप्टाइल्स की स्टडी को बोलते हैं, या क्या ये आपका टर्टल की स्टडी को बोलते हैं? कुछ भी ऑप्शन आ सकता है, अगर आपको पता है अपना काम बन जाएगा। फटाफट बताओ। डेंड्रोलॉजी जो होता है ट्रीज की स्टडी को बोला जाता है, ट्रीज की स्टडी को डेंड्रोलॉजी बोला जाता है, ट्रीज की स्टडी को बोला जाता है। नहीं, न्यूरॉन्स की स्टडी को नहीं बोलेंगे मंजीत, न्यूरॉन्स की स्टडी को नहीं बोलेंगे। न्यूरॉन जो हो गया आपका ब्रेन से एसोसिएटेड हो गया, सेम उसी तरीके जैसे कि आप नेफ्रॉन को एसोसिएट करते हो किडनी से। पीडीएफ के लिए बिल्कुल बे, बिल्कुल परेशान मत होना, पीडीएफ आप सभी को मिल जाएगी। Rickets is a disease associated with the deficiency of what? अगर देखो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस अच्छे से करके जाते हो तो आप ये मान के चलना कि आप अगले साल जब आप एग्जाम दोगे तो आपको ऑटोमेटिकली सारा का सारा जो भी आप सवाल देखोगे एक पैटर्न आपको समझ आने लगेगा कि there is a certain pattern which you have to follow. उसी में सवाल पलट पलट के आते हैं। अगर रिकेट्स की मैं बात करूं तो पहली बार ये सवाल नहीं आया, ये सवाल बहुत बार पहले भी पूछा जा चुका है। रिकेट्स है कौन सी चीज की कमी से होता है? विटामिन डी आ रहा है आंसर मैक्सिमम लोगों का, option number one. Option number one होगा बिल्कुल सही आंसर, विटामिन डी। सवालों को थोड़ा सा पलटते हैं, रिकेट्स की जगह मैं लिखता हूं स्कर्वी, इसी ऑप्शन में मुझे आंसर दो। Scurvy is a disease associated with the deficiency of what? सिर्फ प्रीवियस ईयर सवाल नहीं करके जाने, नया भी पढ़ के जाना है, मैं नया भी आपको साथ साथ ही करा रहा हूं। रिकेट्स के केस का आंसर होगा आपका, रिकेट्स का आंसर होगा विटामिन डी। स्कर्वी का आंसर क्या होगा इसमें से? हाँ, विटामिन सी फॉर स्कर्वी, बहुत ही बढ़िया, विटामिन सी फॉर स्कर्वी। यहां पे मैं लिखता हूं आपके लिए for example night blindness. Night blindness, फिर से यही चार ऑप्शन है। मेरा टारगेट ये है कि यहीं पे आपको चारों के चारों ऑप्शन डिकोड करके दे दूं, परेशान बिल्कुल नहीं होना। नाइट ब्लाइंडनेस के केस में आपको बताना है विटामिन ए, बिल्कुल सही भाई, बहुत बढ़िया। फॉर योर रेफरेंस जो रिकेट्स वाले का आंसर होगा विटामिन डी होगा। विटामिन डी की कमी से क्या होता है, रिकेट्स बीमारी हो जाती है जिसमें जो बोन्स हैं वो वीक हो जाती हैं, जो बोन्स हैं वो बिल्कुल स्ट्रेट की जगह हल्की सी टेढ़ी हो जाती है, चलने में बहुत परेशानी होती है उस केस में। आगे चलो, during photosynthesis green plants use energy from sunlight to synthesize क्या? यहां पर ही सवाल रुक जाना चाहिए था, इससे आगे अगर जाओगे तो जरूरत नहीं है, एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन है, एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन पढ़ना चाहो पढ़ सकते हो, लेकिन यहीं पे आंसर आ जाना चाहिए। फोटोसिंथेसिस में क्या बनता है? From CO2 and water. अब हमें क्या याद होता है, हमें याद होता है सर ऑक्सीजन, हम बस ऑक्सीजन पढ़ के जाते हैं। SSC ने हल्का सा सवाल को घुमा दिया, ऑक्सीजन ऑप्शन में दिया ही नहीं, फ्रक्टोज, ग्लूकोज, सुक्रोज और गैलेक्टोज दे दिया। ग्लूकोज, हाँ देखो जो प्लांट होता है जनरली स्पीकिंग वो क्या काम करता है, वो क्या काम करता है, एक तो वो ऑक्सीजन बनाता है और इसके अलावा वो क्या करता है, वो फूड बनाता है। हम दो चीज़ें लेते हैं प्लांट से, एक तो हम ऑक्सीजन लेते हैं, एक हम खाना लेते हैं। ऑक्सीजन तो ऑप्शन में है नहीं, दूसरा होगा फूड। अब फूड किस रूप में बनाएगा, फूड बनाता है वो ग्लूकोज के रूप में। बेसिकली जो आपका सी ओ टू होती है वो वाटर के साथ सनलाइट की प्रेजेंस में मिलती है और आपको बनाती है ग्लूकोज और ऑक्सीजन, ये आपको प्रोवाइड वो कर देती है। इसका करेक्ट आंसर होगा ग्लूकोज। आगे चलते हैं, सवाल आ गया आपका जो मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूं, ये इस साल के सवालों में भी पूछा गया है। Which of the following acid is found in apple. फटाफट से भाई कमेंट सेक्शन में आओ। फ्रक्टोज नहीं होगा प्रिंस, फ्रक्टोज नहीं होगा, ग्लूकोज होगा। ऑप्शन नंबर फोर आ रहा है। आरती, जूली, मंजीत, फोर, बिल्कुल सही। Option number four malic acid. Malic acid बिल्कुल सही आंसर होगा। Which of the following acid is found in apple. Apple के केस में आपका होता है मैलिक एसिड, मैलिक एसिड पाया जाता है, ठीक है। अब अगर मैं आंट बाइट की बात करता हूं या किसी भी कोई भी छोटी चींटी किसी को काटती है तो उस बाइट में कौन सा एसिड होता है, यही चार ऑप्शन आपके सामने हैं। जो आंट बाइट होती है, कोई छोटा इंसेक्ट काटता है, उसमें कौन सा एसिड होता है? Sulphuric acid, nitric acid, formic acid या फिर malic acid. Formic acid, formic, formic acid आ रहा है मैक्सिमम लोगों का, रेड आंट फॉर्मिक एसिड। हाँ, जिसे नहीं पता फटाफट से नोट करो। जो बाइट होती है आंट की या जनरली छोटे इंसेक्ट्स की, फॉर्मिक एसिड उसमें पाया जाता है। नाइट्रिक एसिड का जो यूज है जनरली नाइट्रोजन आपको यहाँ पे दिख रहा है तो फर्टिलाइजर्स के केस में इस्तेमाल हो सकता है। और सल्फ्यूरिक एसिड एप्पल में बिल्कुल नहीं होगा क्योंकि सल्फ्यूरिक एसिड बहुत ही ज़्यादा इंटेंस एक तरीके से एसिड है, आप स्ट्रॉन्ग एसिड है, तो ये एप्पल के अंदर नहीं पाया जाएगा। इसका जनरली इस्तेमाल जो पहले की आपकी बैटरीज होती थी उसमें किया जाता था। आगे चलते हैं, इसका करेक्ट आंसर एप्पल का होगा, अब मैलिक एसिड पाया जाता है। अगला सवाल देखते हैं, which of the following gases reduce the oxygen carrying capacity of the blood. बढ़िया सवाल है, बहुत सारे बच्चों का यह सवाल गलत हुआ है। Carbon monoxide, carbon dioxide, nitric oxide या नाइट्रस ऑक्साइड। मोनोऑक्साइड या डाइऑक्साइड, यहीं पर सारी डिबेट सेटल हो जानी है। नाइट्रिक नाइट्रस से कोई मतलब नहीं है, आपकी बॉडी के अंदर जब जाती है तो कार्बन डाइऑक्साइड इतनी परेशानी नहीं करती। कार्बन मोनोऑक्साइड की जो एफिनिटी होती है, देखो जो हीमोग्लोबिन है उसे ऐसे मान के चलो ये कहीं जा रही थी, अब ये क्या करती है, मिलती है ऑक्सीजन से, तो ऑक्सीजन के साथ ये एक पेयर बनाती है और चली जाती है। लेकिन अगर इसे रास्ते में मिल गई कार्बन मोनोऑक्साइड तो ये इसके साथ पेयर बनाना पसंद करती है। अब अगर मान लो इसने इसके साथ पेयर बना दिया तो फिर ये पेयर तो टूट जाएगा।
अब ऑक्सीजन अगर बॉडी तक नहीं पहुंचेगी तो क्या होगा? तो प्रॉब्लम होगी। बॉडी तक अगर ऑक्सीजन नहीं पहुंच रही तो क्या ग्लूकोज आपका एनर्जी में कन्वर्ट हो पाएगा? ग्लूकोज एनर्जी में कन्वर्ट नहीं हो पाएगा। अब अगर ग्लूकोज एनर्जी में कन्वर्ट नहीं होगा तो आपकी बॉडी वीक हो जाएगी। बेसिक सा फंडा है ये। यानी आपकी बॉडी को काम करने के लिए आपका कार्बन मोनोऑक्साइड की प्रेजेंस नहीं होनी चाहिए। ये चीज ध्यान रखना, कार्बन मोनोऑक्साइड होगा इसका सही answer. The deficiency of which nutrient causes night blindness. ये सवाल को आप ये भी कह सकते हो कि अगर आपने पुरानी चीज़ पढ़ रखी है, आप प्रीवियस ईयर फॉलो करके जाते हो जैसे मैं आपको अभी करा रहा हूँ, तो इस सवाल को आप ऐसे भी कह सकते हो सर ये तो क्वेश्चन रिपीट हो गया। Vitamin A, proteins, vitamin K या vitamin C. Vitamin A, vitamin A, बिल्कुल सही। विटामिन ए की कमी से होती है आपकी नाइट ब्लाइंडनेस की बीमारी। नाइट ब्लाइंडनेस या रतौंधी जिसे बोलते हैं, उस वो होती है विटामिन ए की कमी से। क्या विट, इन इन चारों में से, या मुझे बताओ क्या विटामिन ए मिल्क में पाया जाता है? क्या विटामिन ए मिल्क में पाया जाता है? फटाफट से कमेंट सेक्शन में आओ भाई, येस और नो। विटामिन ए क्या मिल्क में पाया जाता है? Yes yes. इनमें से कौन सा ऐसा है जो मिल्क में कभी नहीं पाया जाएगा, जो जनरली मिल्क से एसोसिएटेड नहीं है? Which of the following four options is not associated? Not पे ध्यान देना, नॉट कैपिटल एंड बोल्ड में है भाई। विटामिन सी क्या मिल्क में होगा? पहले तो इस पे फोकस करो, क्या विटामिन सी होगा? प्रोटीन होते हैं, प्रोटीन होते हैं। देखो विटामिन सी कभी भी नहीं होगा, ये बात ध्यान देना। विटामिन के भी वैसे डायरेक्टली एसोसिएट नहीं होगा, लेकिन विटामिन सी जो है ये मोस्ट प्रोमिनेंट माना जाएगा इन चारों ऑप्शन में से। आगे चलते हैं, इसका आंसर नाइट ब्लाइंडनेस वाले का आपका होगा विटामिन ए। आगे चलो, what is the popular name of ascorbic acid? Ascorbic acid का पॉपुलर नाम क्या है भाई, फटाफट से बताओ। मिल्क में vitamin C, vitamin C, ascorbic acid का जनरली क्या नाम बोला जाता है, फटाफट से बताओ भाई। पीडीएफ बिल्कुल मिलेगा, पीडीएफ के लिए बिल्कुल परेशान मत होना। एस्कॉर्बिक एसिड का जो जनरल नाम है वो आपका होता है विटामिन सी। विटामिन सी क्या मैं कह सकता हूँ, ये सिट्रस फ्रूट्स में मिल सकता है आपको, सिट्रस यानी खट्टे फलों के अंदर, खट्टी चीज़ों के अंदर आपको मिलता है। और क्या मैं कह सकता हूँ एक सिट्रिक एसिड है वो भी एसोसिएटेड है इसी चीज़ से, सिट्रिक एसिड हो गया। और भी काफ़ी सारी चीज़ें जो आपकी खट्टी होती हैं और वो विटामिन सी से डायरेक्टली या इनडायरेक्टली एसोसिएटेड होती हैं। आगे चलो, Which of the following is a vestigial organ? Vestigial organ का अगर मतलब पता है तो आप बता सकते हो, यानी जो है तो लेकिन किसी काम का नहीं है, जो है तो लेकिन किसी काम का नहीं है। बताओ भाई। अब हार्ट, अब बस ये सोचो क्या ऐसा है जिसके बिना आपका काम नहीं चल सकता। अपेंडिक्स, अपेंडिक्स होगा बिल्कुल सही आंसर है। ये अपेंडिक्स कहां पर लोकेटेड होता है? स्टमक में, इंटेस्टाइन में, गॉल ब्लैडर में या फिर लंग्स में? ए, बी, सी या डी। अपेंडिक्स कहां पर लोकेटेड होता है इन चारों में से बताओ फटाफट से मुझे। स्टमक, इंटेस्टाइन, गॉल ब्लैडर या लंग्स। देखो जो अपेंडिक्स होता है वो आपका इंटेस्टाइन का एंड वाला पोर्शन आप मान सकते हो। इंटेस्टाइन जो आपका होता है लार्ज इंटेस्टाइन, वहां लोकेटेड होता है। इसका ह्यूमंस में कोई भी इस्तेमाल नहीं है। ये जो हमारे एंसेस्टर्स होते थे, जो पहले के लोग होते थे, उसमें फिर भी काम आता था, अब नहीं आता। ऑप्शन फिर से देता हूँ, इसी सवाल का चार ऑप्शन पलटता हूँ। इसका आंसर अपेंडिक्स कहाँ होगा? इसका आंसर इंटेस्टाइन है। वेस्टिजियल ऑर्गन का दूसरा सेट मैं आपको बना के देता हूँ, उसमें मैं लिखता हूँ टंग, मोलर, विजडम टूथ या प्रीमोलर करो इसे, या फिर कैनाइन। ए, बी, सी या डी, फटाफट से बताओ। टंग, प्रीमोलर, कैनाइन या फिर विजडम टूथ। विजडम टूथ जो होता है, जिसे अक्कल दाढ़ा बोलते हो, जो एंड वाला आपका दांत होता है, उसका इतना इस्तेमाल, उसका कोई इतना इस्तेमाल नहीं होता, क्योंकि अब जो हम खाना खाते हैं वो पहले जैसा हम खाना नहीं खाते, इतना रॉ फूड हम नहीं कंज्यूम करते। टंग का इस्तेमाल है, बिल्कुल है। प्रीमोलर्स का इस्तेमाल है, बिल्कुल है। कैनाइंस का इस्तेमाल है, बिल्कुल है। Wisdom tooth would be the correct answer in this case. आगे चलते हैं। Which of the following plants is carnivorous? Carnivorous वो होता है जो किसी और जीव को खा के अपना पेट भरता है। Cypress vine, Venus fly trap, amaryllis या फिर याकिंथ। फटाफट से बताओ। ए, बी, सी या डी।
वीनस फ्लाई ट्रैप, बिल्कुल। ये जो एनसीईआरटीज आपने बचपन में पढ़ी होंगी, अभी भी आप अगर फॉलो करते हैं तो उसमें भी आपको मिल जाएगा। वीनस फ्लाई ट्रैप जो है ये इंसेक्ट्स को खाता है और उससे अपने अंदर जो न्यूट्रिशन इसे चाहिए होता है वो इसे मिलता है। Venus fly trap would be the correct answer, option number B, बिल्कुल सही, Venus fly trap. Which of the following is the third stage in the metamorphosis of a butterfly? अब ये मेटामॉर्फोसिस इतना भारी भरकम नाम है, इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि जब एक बटरफ्लाई बनती है, एक स्टेज पहला होगा, एक दूसरा होगा, तीसरा होगा, चौथा होगा। इसमें जो थर्ड स्टेज है ये क्या है, फटाफट से बताओ। प्यूपा, लार्वा, एग, एडल्ट। देखो वैसे भी आप पता है चीज़ों को आसानी से एलिमिनेट कर सकते हो। देखो एग ऑब्वियसली स्टार्टिंग में होगा, मैं आपको एलिमिनेशन मेथड बता रहा हूँ, मान लो आपको नहीं पता कुछ, आपको थर्ड स्टेज तक जाना है, तो देखो स्टार्टिंग एग से होती है, एंड में एडल्ट बनता है। अगर आप इस टाइप से एलिमिनेट भी चीज़ों को करोगे तो भी चार में से दो तो ऐसे ही बाहर हो गए। आंसर करेक्ट होगा प्यूपा, जो थर्ड स्टेज होती है बटरफ्लाई के बनने की, बटरफ्लाई को एडल्ट भी बोला जाता है, तो उसका आंसर होगा आपका pupa. Pupa is the third stage in the metamorphosis या फिर life cycle of a butterfly. What is the definition of the term hibernation? Egg, larva, pupa, adult, बिल्कुल सही। फटाफट से बताओ हाइबरनेशन का इनमें से क्या मतलब हो सकता है? Building of a habitat nest by bird to save themselves. Hibernate, आपने अगर पहले आप लैपटॉप या पीसी इस्तेमाल करते थे, अब भी कईयों में होता है, हाइबरनेट मोड होता है। इसका मतलब ये है कि जो कंप्यूटर है वो बंद हो जाएगा, लेकिन वो पूरे तरीके बंद नहीं होगा, बैकग्राउंड में थोड़ी सी एनर्जी इस्तेमाल करके वो अवेक रहेगा। यानी जो आपके सर्दी वाले इलाके होते हैं, जैसे कि पोल्स की अगर मैं बात करूँ, वहाँ पर इतनी ठंड होती है काफ़ी महीने तक बिल्कुल भी वो शिकार नहीं कर पाते जो एनिमल्स होते हैं सच एज पोलर बियर, तो वो क्या करता है, वो सो जाता है, वो सिंपली सो जाता है। State of reduced metabolic activity during winter season among सब एनिमल्स। वो कुछ महीनों के लिए लगातार सो जाएगा, बॉडी के जो बेसिक ऑर्गन हैं जो चलने चाहिए सिर्फ वो चलेंगे, बाकी बिल्कुल वो आपको ऐसा लगेगा वो बेहोश है, मर गया है। यानी ये जितनी सिचुएशन होती है इसे हाइबरनेशन बोलते हैं। जब फिर से ये जो एक्सट्रीम विंटर है ये ख़त्म होके नॉर्मल टेम्परेचर्स की तरफ सर्वाइव करने लायक टेम्परेचर की तरफ जब आता है, उस केस में वो फिर से वापस उठ के अपने काम पे लग जाता है।
इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर थ्री आपका a state of reduced metabolic activity during winter season among some animals. How many canine teeths does an adult human have? ये बहुत लोग गलत करके आए हैं। कितने कैनाइन होते हैं एक एडल्ट ह्यूमन में? अब ये एडल्ट वर्ड देना SSC के लिए क्यों जरूरी था, इस पे भी बात करेंगे। पहले तो मुझे इसका आंसर दो, हमारे अंदर, हमारे पास कितने कैनाइन होते हैं? दो, चार, आरती का चार आया, मंजीत चार, जूली दो, प्रसन्नजीत दो, विवेक चार, प्रसन्नजीत चार, विक्रम चार, साक्षी चार। फटाफट से बताओ भाई। देखो एक लॉजिक मैं आपको बताता हूँ। मंजीत टू वन टू टू नहीं होगा, एक बार सोचो टू वन टू टू अगर होता है तो आप सेवन का पेयर बनता है, सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट हो जाएगा, तो आपको जो लास्ट वाला मोलर है वो एडल्ट के केस में ऐड करना पड़ेगा, इसलिए टू वन टू थ्री आएगा, बाकी सही है चार दो। देखो एक पैटर्न समझो, अगर मैं बात करता हूँ कैनाइन की, तो अगर मैं ऊपर वाला जॉब, ऊपर वाला सेट बनाता हूँ, नीचे वाला सेट बनाता हूँ, तो क्या मैं कह सकता हूँ यहाँ से डिवाइडेड है, येस और नो? फटाफट से बताओ भाई। जो हम गिनते हैं क्या वो एक साइड को गिनते हैं, येस और नो? क्या हम एक साइड पे फोकस करते हैं? एक बेसिक एलिमिनेशन मेथड सिखाता हूँ, मैं तो कहता हूँ आपको नहीं आता कुछ, फिर भी कैसे आंसर दें। अब अगर आप एक साइड को गिन रहे हो और यहाँ पे अगर सिंगल एक भी था तो क्या मैं कह सकता हूँ ऑटोमेटिकली चार का मल्टीपल तो होगा ना? सोच के देखो, चार का मल्टीपल तो होना चाहिए कि अगर एक होगा तो एक इंटू चार होगा, दो होगा दो इंटू चार होगा, तीन होगा तीन इंटू चार होगा, यानी सिंगल टू तो हो ही नहीं सकता, क्योंकि अगर इधर होगा सामने भी होगा, ऐसे ही दो नीचे होंगे, थ्री भी नहीं हो सकता। ये तो ऐसे ही हट गए। अब बचा क्या, आठ और चार। तुक्का मारने में भी अब पहले से बेहतर हो गए हो। इन दोनों में से अगर आप तुक्का भी मारते हो, मान लो आपको नहीं आता, उस केस में भी आप आंसर बता पाओगे कि आंसर यहाँ पे आठ या चार में से कोई है। फॉर योर रेफरेंस आंसर होगा चार। कैसे? कॉपी पेन उठाओ, फटाफट से नोट करो, लिखो टीथ, टीथ फॉर्मूला कोड जैसे लिखना है लिखो। एडल्ट की अगर मैं बात करता हूँ, एडल्ट का होता है two one two three upon two one two three, यानी दो एक दो तीन, दो आपके होंगे सबसे पहले इंसिजर्स, फिर एक होगा कैनाइन, फिर दो होंगे प्रीमोलर और तीन होंगे आपके मोलर। टोटल करके देखो, दो दो चार पाँच तीन आठ, आठ एक साइड में है, आठ कहाँ पर है, एक साइड पे, यानी इधर आठ तो इधर आठ, ऊपर हो गए सोलह, नीचे भी हो गए सोलह, टोटल हो गए बत्तीस। आपने सुना होगा बत्तीस दांत होते हैं, यानी टू वन टू थ्री चलता है आपका एडल्ट के केस में। और जो आपका चाइल्ड होता है उस केस में ये फॉर्मूला काम नहीं करता, उस केस में टोटल ही आपका निकल के आता है ट्वेंटी। एडल्ट के केस में याद रखना टू वन टू, टू थ्री होगा आपका करेक्ट फॉर्मूला। चलें भैया आगे।
Which of the following creatures is oviparous? Oviparous कौन सा है? मैं आपको यहाँ पे उसका भी फॉर्मूला बता देता हूँ। अगर मैं चाइल्ड की बात आपसे करता हूँ, चाइल्ड के केस में भी लिख लो 2102 अपॉन 2102, यानी इंसीजर्स दो ही रहेंगे, कैनाइन दो ही रहेंगे, ये चेंज नहीं होते, प्री मोलर नहीं होता और मोलर होते हैं दो, यानी टोटल आता है पाँच। पाँच में भी ये देखो, अगर एक साइड पे पाँच, इधर भी पाँच, नीचे इधर पाँच, इधर पाँच, टोटल हो गया आपका ट्वेंटी। अब आ जाओ फिर से इस सवाल पे अपने। Which of the following creatures is oviparous? Oviparous क्या होता है और वीवीपैरस क्या होता है? ओवीपैरस क्या एग देता है या क्या ये यंग वन देता है? एग लेइंग और young one laying. Frog, egg laying, oviparous, बिल्कुल सही। फटाफट से आओ भाई सभी लोग कमेंट सेक्शन में। ओवीपैरस जो होता है जो वो होता है एग लेइंग, यानी जो अंडा देता है। जो वीवीपैरस होता है वो होता है जो यंग वन, यानी जो एक्चुअल में बच्चा पैदा करता है वो आपका वीवीपैरस होता है। अगर मैं ह्यूमंस की, मैमल्स की बात करूँ तो वीवीपैरस की कैटेगरी में आएंगे। ओवीपैरस इस केस में कौन होगा? फ्रॉग होगा। फ्रॉग ही इनमें से ऐसा है जो कि आपका ओवीपैरस है। Which of the following is the smallest bird in the world? ये नाम पक्का सुना होगा, स्मॉलेस्ट, लार्जेस्ट, आप स्टैटिक में इन जनरल भी आप जरूर याद करके जाना, पता होना चाहिए सबसे छोटा एग किसका है, सबसे छोटा बर्ड कौन सा है। रॉबिन, फिंच, डायमंड फायरटेल या bee hummingbird. Bee hummingbird, bee hummingbird. Option number four bee hummingbird बिल्कुल सही आंसर होगा। बी हमिंग बर्ड जो है सबसे छोटा बर्ड है, बहुत छोटा बर्ड होता है ये। Who discovered the first vaccine for smallpox? सबसे पहली वैक्सीन स्मॉल पॉक्स की किसने डिस्कवर करी थी? स्मॉल पॉक्स, ये ध्यान देना, यहाँ पे पेनिसिलिन नाम का कोई चीज की बात नहीं हो रही है, कीप this in mind. यहाँ पर अलेक्जेंडर फ्लेमिंग जो है वो स्मॉल पॉक्स से एसोसिएटेड नहीं है। Alexander Fleming, Louis Pasteur, John Hunter या एडवर्ड जेनर। एडवर्ड जेनर ने आपकी स्मॉल पॉक्स की जो एक बीमारी है उसके लिए वैक्सीन खोज कर, वैक्सीन की खोज करी थी। उस समय की बहुत बड़ा एक तरीके से खोज थी ये कि क्योंकि ये बीमारी लाखों लोगों को मार रही थी, तो इन्होंने जो आविष्कार करा था इससे पूरी दुनिया में ये एक्चुअल में फेमस हो गई थी। जो इनका काम था उससे लाखों लोगों की जान बची थी, अपने आप में बहुत बड़ी बात है ये। आगे चलते हैं। DNA stored majorly in the dash of the cell. फटाफट से बताओ भाई डीएनए। अब ये मेजरली वर्ड इसलिए लिखा गया है क्योंकि सिर्फ डीएनए न्यूक्लियस में तो नहीं होगा, और भी किसी जगह हो सकता है। मेजरली का मतलब कि मैक्सिमम आप ये मान के चलो क्वांटिटी में कहाँ पे स्टोर्ड होता है, न्यूक्लियस, गोल्गी बॉडी, साइटोप्लाज्म या प्लाज्मा मेम्ब्रेन।
सबसे ज़्यादा जो स्टोर होता है वो न्यूक्लियस के अंदर आपका स्टोर होता है। न्यूक्लियस के अंदर आपका डीएनए स्टोर होता है। डीएनए की फुल फॉर्म बताओ भाई, डीएनए की फुल फॉर्म क्या होगी? डीएनए में बस डी की फुल फॉर्म बता दो, डी की, बाकी मैं लिख देता हूँ न्यूक्लिक एसिड। थोड़ा बहुत काम मेरी तरफ से हो जाएगा, थोड़ा बहुत काम आपकी तरफ से हो जाए। न्यूक्लिक एसिड, डीएनए में डी की फुल फॉर्म बता दो। डीऑक्सी, सिर्फ डीऑक्सी नहीं होगा, सिर्फ डीऑक्सी नहीं होगा, डीऑक्सी के आगे भी कुछ है, मैं लिख देता हूं यहाँ पे जिसे नहीं पता, डीऑक्सी राइबो न्यूक्लिक एसिड। और आरएनए की अगर बात करूं, फटाफट से नोट कर सकते हो अपने पास, डीएनए डीऑक्सी राइबो न्यूक्लिक एसिड। और अगर आरएनए की मैं बात करता हूं तो आरएनए बस यहाँ पे ये लगा देना, ये राइबो न्यूक्लिक एसिड जो होगा वो आरएनए की फुल फॉर्म कहलाती है। बिल्कुल सही, मैक्सिमम लोगों का आंसर सही है भाई। I hope तैयारी बहुत बढ़िया चल रही होगी। तैयारी में भाई कोई कसर मत छोड़ना, तैयारी हम आपकी पूरी की पूरी तैयारी कराने वाले, बिल्कुल परेशान मत होना तैयारी को लेके। फटाफट से आंसर दो। क्या मैं कह सकता हूँ उसी सवाल को बस पलट दिया और कुछ भी नहीं करा इस सवाल में। अभी पहले बात हुई थी इस सवाल की, तब उसी सवाल को पलट के फिर से दे दिया एक दूसरे सेट में। तो ये मान के चलो ये जो सेशन आप अटेंड कर रहे हो इसमें से कई सारे सवाल आपको दोबारा भी देखने को मिल सकते हैं, दोबारा भी आपको देखने को मिल सकते हैं, परेशान बिल्कुल मत हो। बस हर एक सवाल को ऐसे करो कि बार बार परेशान ना होना पड़े, बार बार चीज़ों को पढ़ना ना पड़े। नाइट ब्लाइंडनेस इनमें से भैया किस चीज़ की कमी से होता है? विटामिन ए की कमी से होता है नाइट ब्लाइंडनेस, बिल्कुल सही। ऑप्शन नंबर थ्री जो है आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। आगे चलो, name the tissue that transports food, यहीं पर सवाल खत्म हो जाता है, to various parts of a plant. फटाफट से बताओ भाई, फूड कैरिंग टिश्यू कौन सा है प्लांट के अंदर? दो मेन है जो ट्रांसपोर्टर आपकी बॉडी में होते हैं, जाइलम, फ्लोएम। फूड के केस में फ्लोएम आ रहा है, फ्लोएम मैक्सिमम लोगों का। फ्लोएम देखो, फ्लोएम में F की आवाज आ रही है, फूड में भी आ रही है, बात ही खत्म, अपना परेशान नहीं होना। फ्लोएम जो है वो फूड से एसोसिएटेड, जो जाइलम है वो आपका एसोसिएटेड है वाटर से, यानी जो वाटर कैरिंग आपका टिश्यू होता है वो आपका होता है जाइलम, जो फ्लोएम होता है वो फूड कैरिंग टिश्यू आपका होता है।
ये सवाल बढ़िया था, इस पे स्टार बना रहा हूं अपनी कॉपी में, वर्ड जरूर नोट करना। Which is the what is the distinctive characteristic of marsupials. Marsupials जिसने वर्ड सुना है उसका काम यहाँ पे इजीली बन जाएगा। मार्सुपियल्स की क्या एक खास बात होती है, वो they they migrate from one place to another, वो एक जगह से दूसरी जगह जाते रहते हैं। वो अपने बच्चों को, अपने यंग वंस को अपने पाउच में कैरी करते हैं, वो अंडा देते हैं। अब देखो अंडा देने वाली बात अगर हम करें तो अंडा देने वाली बात तो आपकी ओविपैरस में ख़त्म हो जानी चाहिए। दे हाइबरनेट इन विंटर, ये बात भी हम पहले कर चुके। जो कैंगरू होता है, कोआला होता है, ये सब क्या करते हैं, अपने बच्चे को कुछ समय के लिए, जब तक वो पूरे तरीके बड़ा नहीं हो जाता, अपने पाउच में कैरी करते हैं। सबसे फेमस एग्जाम्पल जो आपने देखा हो कैंगरू इसका है। जो कैंगरू होता है वो अपने बच्चे को पाउच में कैरी करके घूमता है जब तक वो पूरे तरीके बड़ा नहीं हो जाता। मार्सुपियल है एक कैंगरू। आई होप पॉइंट समझ आ गया होगा। They carry young ones in pouches. What which instrument is used to measure blood pressure? ये सवाल एनसीईआरटी का ही सवाल है, ये सवाल बहुत बार दोबारा भी पूछा भी जाता है। हम सिर्फ आंसर को डिस्कस ना करते हुए चारों ही ऑप्शन को डिस्कस करने की यहाँ पे कोशिश करेंगे। फटाफट से आंसर दो। इनमें से कौन सा ऐसा है जो कि ब्लड प्रेशर को नापता है? स्फिग्मोमैनोमीटर। देखो जो स्फिग्मो स्फिग्मोमैनोमीटर जो होता है वो आपका ब्लड प्रेशर यानी बीपी को नापने में काम आता है। ग्लूकोमीटर आपका ग्लूकोज या फिर ब्लड शुगर नापने में काम आता है। थर्मोमीटर जो होता है आपका वो नापने में काम आता है टेम्परेचर, बॉडी टेम्परेचर कह सकते हो। अब लैक्टोमीटर जो है मिल्क की क्वालिटी या मिल्क की प्योरिटी चेक करने में काम आता है। देखो लैक्टो में फिर से वही लैक्ट वर्ड आ गया अपना, ये जुगाड़ सब जगह काम करेगा, बेफिक्र रहना, अच्छे से बस तैयारी को करना। एंड हर एक सवाल अगर आप ईमानदारी से करते हो, इसके बाद कुछ आप ये मान के चलो एक सर्टेन पैटर्न अगर आप पूरा दिमाग में बसा लेते हो ना, अपना काम बहुत ही बेहतरीन होने वाला है। आगे चलते हैं। बोथ हीमोग्लोबिन मायोग्लोबिन। अब मैं तो कहता हूं आपने मायोग्लोबिन कभी नहीं सुना, फिर भी आप आंसर देने के काबिल हो। बताओ कैसे? क्योंकि आप ऑप्शंस को देखो और हीमोग्लोबिन को देखो। अभी 10 मिनट पहले जो बात हुई है उस चीज को भी ध्यान से समझो। जूली आप पहले इसे पूरे को फोकस करके चलते हैं, ये वाला पूरा निपटा के उसे भी आपके लिए बहुत जल्दी प्लान करेंगे। अभी एक कोशिश ये करो कि जो यहाँ पर अवेलेबल है इसे 100% कर लो, क्योंकि सीपीओ CGL जितने भी exams है SSC के सब इंटरलिंक्ड हैं। ही, हीमोग्लोबिन मायोग्लोबिन जो है उन्हें क्या चाहिए बनने के लिए? Vitamin B twelve, calcium, vitamin A या फिर आयरन। बताओ भाई फटाफट से।
आयरन की रिक्वायरमेंट होती है हीमोग्लोबिन। देखो मैं एसोसिएट करता हूँ कुछ चीज़ों को, आरबीसी, आरबीसी से जुड़ा है हीमोग्लोबिन, हीमोग्लोबिन से जुड़ा है आयरन, आयरन से आपका जुड़ा है ऑक्सीजन, ऑक्सीजन की कमी से जुड़ा है एनीमिया। यानी इस टाइप से चीज़ों को लिंक करो, चाहे वो आयरन की कमी बोलो, हीमोग्लोबिन, अल्टीमेटली बस ये समझना है कि अगर आप इनमें से कोई सा भी देखते हो तो आप इंटरलिंक चीज़ों को कर सकते हो। इंटरलिंक करके ही देखो पढ़ाई करी जाती है, तभी बेहतरीन रिजल्ट आपके सामने आते हैं। Identify the part of brain that controls the maintenance of posture, balance, main word and equilibrium। यानी आप सीधा चल पा रहे हो तो इनमें से किसकी वजह से चल पा रहे हो ये पता है, बात ही खत्म। सेरिब्रम, डायनसेफेलॉन, ब्रेन स्टेम या सेरिबेलम। जो बैलेंस बना हुआ है कि अगर कोई सीधा खड़ा हुआ है तो वो किसी वजह से ही सीधा खड़ा हुआ है, ये क्या रीजन है? सेरिबेलम जो है आपकी बॉडी का पोस्चर कंट्रोल करता है, जो बैलेंस आपका बनता है, जो, जो अल्कोहलिक पर्सन होता है वो सेरिबेलम पे उसके इफेक्ट होता है, सेरिब्रम पे इतना इफेक्ट नहीं जाता। इसी वजह से वो बातें तो बिल्कुल सही करता है लेकिन वो सीधा चल नहीं पाता, उसकी जो चाल होती है हल्की सी लड़खड़ाई हुई होती है। तो इसका आंसर होगा option number C, cerebellum. In which part of body is blood produced? Blood आप इनमें से किस पार्ट में प्रोड्यूस होता है? अब यहां पर कभी भी वो स्प्लीन नहीं देगा, अगर स्प्लीन मिलेगा आपको सवाल में तो फिर आप कह सकते हो डिबेटेबल सवाल ये बन गया। टू थर्ड पार्ट ऑफ, नहीं जूली, वो सेरिब्रम होगा, सेरिब्रम होगा, सेरिबेलम नहीं होगा। आंसर करेक्ट पता होना बहुत जरूरी है, मैं यहीं पे सब चीजें इंप्रूव कराते हुए चलूंगा। बोन मैरो, बोन मैरो में आपका जो ब्लड है वो बनता है। बोन मैरो आपने सुना भी होगा, जो ब्लड कैंसर हो जाता है वो इन चारों में से किससे एसोसिएटेड होता है? जो ब्लड कैंसर है वो इन चारों में से किससे एसोसिएटेड है? Again the answer would be bone marrow, क्योंकि बोन मैरो में जो ब्लड बनता है वो सही नहीं बन पाता एंड ब्लड कैंसर आप कह सकते हो बोन मैरो, स्प्लीन, इन सब चीज़ों से ही जुड़ा हुआ है। हार्ट का काम सिर्फ और सिर्फ पंप करना है और कुछ नहीं है, हार्ट का काम ब्लड से जुड़ा हुआ। ब्रेन का काम ब्लड को कंज्यूम करके उससे इंफॉर्मेशन प्रोसेस करना, लंग्स का काम है प्योरीफाई करना, किडनी का काम है फिल्टर करना चीज़ों को। बोन मैरो बिल्कुल सही। आगे चलो, विल्सन्स डिसीज, कॉपी पेन उठा लो, कॉपी में नोट करो विल्सन्स डिसीज। ये सीधा सीधा लीवर ब्रेन पे इफेक्ट करती है। विल्सन डिसीज जो होती है ये इनहेरिटेड होती है, यानी फादर टू सन या फिर पेरेंट टू चाइल्ड ट्रांसफरेबल है। एक्सेस अमाउंट ऑफ कॉपर इसमें जमा हो जाता है। ये थोड़ा सा टेढ़ा है इसलिए मैं खुद ही आपको इसका आंसर बता दूं। बॉडी के अंदर जब कॉपर एक्स्ट्रा जमा हो जाता है तो आप कह सकते हो कि विल्सन डिसीज हो जाती है। सवाल को मैं थोड़ा सा पलटता हूँ, देखता हूँ कौन कौन आंसर दे सकते हैं। यहाँ पर विल्सन्स डिसीज की जगह मैं काट के लिख रहा हूँ एनीमिया।
यहां पर लिख रहा हूं कुछ नहीं, माइनस बना दिया मैंने। बताओ इनमें से क्या आंसर होगा? कोई और हिंट नहीं है। एनीमिया लिखा है, इनहेरिटेड को भी काट दो, यानी कमी हो गई, माइनस इंडिकेट करता है कमी हो गई, डेफिशिएंसी बोलो कुछ भी बोलो। एनीमिया जो है आयरन की कमी से, एनीमिया वाले का आंसर है आयरन, विल्सन डिसीज का आंसर है आपका कॉपर। बिल्कुल। गुड इवनिंग भाई, good evening. An adult human body has dash bones. अब भैया इससे आसान सवाल नहीं मिलेगा दो नंबर कमाने के लिए। फटाफट से आंसर दो, आगे बढ़ते हैं, इस पे ज्यादा टाइम नहीं लगाएंगे। 206, बिल्कुल ये तो बोनस सवाल है, ये मान के चलो भैया ये नहीं करा तो फिर कुछ नहीं करा। 206 आंसर बिल्कुल सही होगा, 206 हड्डी होती है एक इंसान के अंदर। इसके साथ साथ मैं आपको एक और इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ, एक और आपके लिए बड़ी अनाउंसमेंट है, आपके लिए सभी की तैयारी के लिए एक बड़ा बैच लॉन्च करा गया, platinum batch for SSC CGL 2019-20, जिसमें सिर्फ थ्योरी नहीं है, परेशान मत होइए, बाकी कोचिंग सेंटर वाला बैच बिल्कुल नहीं है। थ्योरी के साथ साथ एमसीक्यूज पूरे प्रैक्टिस है, लाइव प्रैक्टिस आप करोगे क्लासेस के अंदर हमारे ही सामने। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कवर होंगे, जो करंट ईयर क्वेश्चन, जो टीसीएस जिस पैटर्न पे सवाल पूछ रहा है, everything based on latest pattern. कब तक चलेगा, एंड तक हम साथ नहीं आपका छोड़ने वाले, बिल्कुल टिल एग्जाम। अगर आप SSC CGL 2019 के प्री मेंस और डिस्क्रिप्टिव के साथ साथ CHSL और SSC के बाकी सभी exams की तैयारी एक सिंगल प्लान में करना चाहते हैं तो आप Unacademy Plus का एक सिंगल प्लान ले सकते हो, जिसके अंदर अभिनय सर के सभी कोर्सेज, रानी मैम के सभी कोर्सेज, पवन राव सर के सभी कोर्सेज, कंप्लीट वाईफाई स्टडी, प्रतियोगिता मंत्रा के साथ सभी एजुकेटर्स के सभी बैचेस, जितने भी लेटेस्ट बैचेस है सब इसके अंदर इंक्लूडेड है। जैसे कि ये बैच आप देख रहे हैं टेंथ ऑफ जनवरी से स्टार्ट हुआ है, जिसमें आपको खुद मैथ्स अभिनय सर पढ़ा रहे हैं, इंग्लिश आपको परनीत मैम पढ़ा रही हैं, जनरल अवेयरनेस आपको जितेंद्र सर पढ़ा रहे हैं। इसके अलावा भी सभी बैचेस एक सिंगल प्लान में आप ले सकते हो। आपको पूरे साल, एक साल का प्लान इस रेट में पड़ेगा अगर आप डिस्काउंट कोड PMYT लिखोगे, बिना स्पेस के बाद आप जैसे ही PMYT लिखोगे आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। और मॉक टेस्ट, डाउट सेशंस के लिए कहीं मत भटकना, सब कुछ इसी के अंदर इंक्लूडेड है। बस आपको फाइनल अपना प्लान चूज करके पेमेंट के समय आपको PMYT यहाँ पे लिखना बिना स्पेस के। जैसे ही आप इसे लिखोगे आपको डिस्काउंट मिलके पूरे एक साल का प्लान इस रेट में पड़ जाएगा। चाहो तो आप छः महीने तीन महीने का भी ले सकते हो, बट प्रैक्टिकली एक साल का बेस्ट रहता है, क्योंकि सिर्फ नौ सौ रुपये एक्स्ट्रा देके आपको छः महीने एक्स्ट्रा मिलते हैं। अगर आप किसी और कैटेगरी में भी तैयारी कर रहे हो, चाहे वो UPSC है, बैंकिंग है, रेलवे, सभी केसेस में आप यही वाला डिस्काउंट कोड लगा के अपना मैक्सिमम डिस्काउंट ले सकते हो। बस आपको PMYT लिखना है बिना स्पेस के। हो मेरा सजेशन है परफेक्ट टाइम है अपनी तैयारी का। बहुत सारे लोगों ने, लाखों लोग फायदा उठा रहे हैं Unacademy Plus का। मैं चाहता हूं आप भी किसी से पीछे ना रहो, इसी बार सिलेक्शन आप लो। फटाफट से चलो भाई आगे चलते हैं, कुछ और सवाल डिस्कस करते हैं। J J Thomson received the Nobel Prize in physics.
अब बहुत लोगों को तो लगता है सर फिजिक्स में कहा इन्होंने तो electron, proton, neutron, positron option में यहाँ तो केमिस्ट्री होना चाहिए, बट नहीं। J J Thomson received the Nobel Prize in physics for the discovery of what? J J Thomson ने क्या बनाया था? स्कूल में टीचर ने एक तरीका याद कराया होगा, ईंट पर नाच वाला। देखें जरा किस किस को याद है। इलेक्ट्रॉन की डिस्कवरी करी थी जे जे थॉम्सन ने, और जे जे थॉम्सन ने ना एक्चुअल में इलेक्ट्रॉन की जगह इन्होंने बेसिकली ये बताया था कि जो गैसेस होती है वो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करती हैं। अब भाई गैसेस अगर इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट कर दी तो कोई तो पार्टिकल होगा जो लेके जा रहा होगा उसे, कोई तो ऐसी चीज होगी, उसका नाम इन्होंने दे दिया भैया ये आज से इलेक्ट्रॉन है। तो, तो इन्हों, इन्हें माना गया कि तुमने डिस्कवरी करी है इलेक्ट्रॉन की। ठीक है भाई, इसका आंसर इलेक्ट्रॉन होगा, आपका पॉजिट्रॉन, न्यूट्रॉन, प्रोटॉन बिल्कुल भी नहीं होगा। अगले सवाल की तरफ चलते हैं। The amount of light, very important question, entering into eye can be controlled and regulated by dash. फटाफट से आंसर दो। कॉर्निया, प्यूपिल, ये सवाल बढ़िया है, बहुत लोगों का गलत होने वाला है और यहीं पर हम चीजों को सीखेंगे लाइफ में, आज के बाद दोबारा कभी गलत नहीं होगा ये सवाल। देखो एक बात समझो, ये मैं आपको पूरा डायग्राम ही अभी पढ़ा देता हूं, कहीं नहीं भटकना इसके बाद। ये अगर आपकी आई है तो क्या मैं कह सकता हूँ फ्रंट पोर्शन जो होगा आपका वो पार्ट होगा जो बल्ज हो रखा होता है, जो ब्लैक कलर का आपको बाहर से दिखता है। इस पार्ट का नाम बताओ मुझे, ये जो मैंने डार्क शेड से कर रखा है इसका नाम बताओ। अब देखो साथ साथ मैं आपको बता दूं, रेटिना तो स्क्रीन है, रेटिना तो जो है वो स्क्रीन है, यहाँ पर बहुत लोगों को कंफ्यूजन है। देखो ये कॉर्निया यहाँ पे नोट करो, कॉर्निया ये जो है ये तो स्क्रीन है, ये तो आपकी बैक में स्क्रीन है, और ये जो आपकी स्क्रीन है इसे रेटिना बोलते हैं। यहां से आपकी इंफॉर्मेशन आगे जा रही है ऑप्टिक सेंटर में। यहां पर होता है एक आपका इस टाइप से कुछ बना होता है। अब ये जो सेंट्रल होल है इसे बोलते हैं प्यूपिल, और जो साइड में कवर कर रखी है जो मसल्स हैं या जो एरिया है जो इसे कॉन्ट्रैक्ट या बढ़ा रहा है उसे बोलते हैं आयरिस। लाइट एंटर जो कर रही है वो प्यूपिल के छोटे बड़े होने से करती है, यानी आयरिस और प्यूपिल मिलके काम करते हैं। कैसे करते हैं उसे ध्यान से देखो। अगर आप ज़्यादा धूप में हो तो ये प्यूपिल छोटा हो जाएगा, यानी जो आयरिस है ये ज़्यादा इसे दबा देगा।
अगर आप अंधेरे में हो तो ये बड़ा हो जाएगा, जिससे ज़्यादा आपको जगह मिल जाए लाइट को अंदर लेने के लिए। तो जो सेंट्रल पार्ट है जिसकी वजह से आप लाइट को कंट्रोल कर पा रहे हो उसका नाम प्यूपिल है। इसका करेक्ट आंसर जो होगा आपका प्यूपिल होगा, option number B. I hope सभी को पॉइंट समझ आ गया होगा। विक्रम, जो सीलियरी मसल्स होती है कृष्णा, वो आपकी लेंस के ऊपर लगी होती है। यहाँ पर जो लेंस आपका होता है, लेंस को जो होल्ड करके रखती है सीलियरी मसल्स, आप जनरली उसे भी बोल सकते हो। कंफ्यूजिंग क्वेश्चन, इसीलिए मैंने इस पर स्टार बनाया है। देखो कंफ्यूजन मिटाने के लिए मैं यहाँ पे हूँ, बस ईमानदारी से चीज़ों को सीखते जाओ, उसके अलावा कोई परेशानी नहीं पड़ेगी। Name the ISRO, Indian Space Research Organization Chairman and Padma Bhushan awardee who created and unleashed a historic moment when Mars Orbiter became the first Indian spacecraft to enter Martian orbit in a maiden attempt. अब इतना लंबा चौड़ा सवाल है, इससे ये तो सीखने को मिल गया कि जब वो मार्स ऑर्बिटर यानी मार्स ऑर्बिटल मिशन की वो बात कर सकता है, तो क्या वो चंद्रयान टू की बात भी कर सकता है? 101% बात हो सकती है चंद्रयान टू के बारे में। अब जब वो इस समय इसरो का चेयरमैन पूछ सकता है मार्स ऑर्बिटल मिशन के टाइम पे, तो वो चंद्रयान टू के समय भी सवाल को पूछ सकता है। आपसे मार्स ऑर्बिटल मिशन के समय जो आंसर था वो था आपका के राधाकृष्णन। और फटाफट से मुझे बताओ कि अगर मैं पूछता हूँ चंद्रयान टू के समय कौन सा इसरो का चेयरमैन इन चारों ऑप्शन में से है, ऐसा कोई भी चार ऑप्शन दे देंगे। अब जैसे यहाँ पे है चारों ऑप्शन जरूरी नहीं है इसरो से एसोसिएटेड भी हो। सुंदर पिचाई किसी तरीके भी इसरो से एसोसिएटेड नहीं है, गूगल से एसोसिएटेड है। अगर आपको तरीका पता है तो आप इजीली सवाल को टिक कर पाएंगे। के सेवन होगा इसका करेक्ट आंसर। ये इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि ये बहुत बड़ी न्यूज़ थी आपकी 2019 की, पूरी दुनिया के लिए, सिर्फ हमारे लिए नहीं। TV remote controls work on the principle of what? जो टीवी का रिमोट होता है वो इनमें से किसके प्रिंसिपल पे काम करता है? फटाफट से बताओ भाई। के सेवन पहले वाले का बिल्कुल सही आंसर है। Infrared waves, option number two, ultrasonic, laser, Bluetooth, चार ऑप्शन दिख रहे हैं। देखो डिकोड करना स्टार्ट करते हैं सवाल को। ब्लूटूथ टेक्नोलॉजी तो यार आ, नहीं, ये तो बात गलत है, ब्लूटूथ तो बाद में आया है आपका, ब्लूटूथ टेक्नोलॉजी नहीं हो सकता। लेजर टेक्नोलॉजी भी नहीं हो सकता। लेजर क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि लेजर को अगर हम बात करते हैं तो लेजर टेक्नोलॉजी टीवी रिमोट में इस्तेमाल नहीं की जा सकती। अल्ट्रासोनिक जो है, सोनिक यानी आपका साउंड से जुड़ा है। आपका आंसर होगा इंफ्रारेड वेव्स। इंफ्रारेड वेव्स होती हैं जो ट्रैवल करती हैं आपके टीवी रिमोट के ऊपर वाले बल्ब से टीवी तक, और उसकी वजह से जो इन्फॉर्मेशन होती है वो ट्रांसफर होती है। करेक्ट आंसर होगा option number two, infrared waves. फिर से बता देता हूँ, पीडीएफ के लिए कोई भी परेशान मत होना भाई, क्लियरली सुन लो, पीडीएफ मिल जाएगी टेलीग्राम चैनल पे हमारे प्रतियोगिता मंत्रा पे, आप सर्च करना, वहाँ पे सभी आपको कंपाइल्ड पीडीएफ चीज़ों की मिल जाएगी।
Pierre Curie, Marie Curie, Henri Becquerel. ये बेक्यूरल और क्यूरी ये जो है ना, ये यूनिट भी है इस चीज़ की। जो आंसर है ना वो इन इनके नाम से इतने बेहतरीन तरीके जुड़ा हुआ है कि वो इनकी यूनिट भी है। रेडियो एक्टिविटी, एक्सरेज, थर्मोडायनामिक्स या मिरर इमेजेस। बताओ भाई। रेडियो एक्टिविटी आ रहा है कुछ लोगों का आंसर, विक्रम, प्रसंजीत, पौना, खुशबू, मेहता, मीनू, अभिषेक, आरती, श्वेता का सेकंड आ रहा है, Abhishek, Akhil, Julie A, radioactivity, Viju second, second नहीं होगा विजू। देखो इसका करेक्ट आंसर आपका रेडियो एक्टिविटी होगा। उसका रीजन सुनो क्यों। रेडियो एक्टिविटी जो डिस्कवर करी थी वो इन तीनों ने करी थी, इन्हें नोबेल प्राइज मिला था इसके लिए। इन्होंने रेडियम की जो खोज है उससे भी ये तीनों एसोसिएटेड है। एक्सरे का इनसे लेना देना नहीं है, किससे लेना देना है वो अभी मैं आगे इस पे भी सवाल बना है। थर्मोडायनेमिक्स नहीं होगा, मिरर इमेजेस नहीं होगा। रेडियो एक्टिविटी की जो खोज करी थी उसके लिए इन्हें नोबेल प्राइज मिला था, नोबेल प्राइज मिला था, ये बात ध्यान रखना। पेरी और जो बेक्यूरल है और क्यूरी है ये यूनिट भी है रेडियो एक्टिविटी की। आ गया आपका पसंद का सवाल, जिन्होंने भी सेकंड ऑप्शन आंसर दिया था। एक्सरे की डिस्कवरी पे first ever very first Nobel prize in physics मिला था 1901 में। इनमें से किसे? Wilhelm Roentgen, William Crookes, Louis Pasteur, William Thomson. Wilhelm Roentgen, इन्होंने एक्सरे का आविष्कार करा था। एक आपने फोटो भी जरूर देखी होगी, एक हाथ की फोटो है जिसे माना जाता है कि इन्होंने आ, सबसे पहला जो एक्सरे का इमेज है वो है। विल्हेम रॉन्टगन, रॉन्टगन इसका बिल्कुल सही आंसर होगा, इन्होंने आविष्कार करा था एक्सरे का। आगे चलते हैं, ये थोड़ा सा करंट का है लेकिन थोड़ा सा जुड़ा है इधर से भी, इसलिए मैं इसे डिस्कस कराना चाहूंगा because I think this is important. Brazilian physicist and astronomer dash was awarded the 2019 Templeton Prize worth rupees 1.4 million for his work blending science and spirituality. अब पॉइंट यहाँ पर इंपॉर्टेंट ये है कि हम लोग मानते हैं जो science है हमारी उसका स्पिरिचुअल लाइफ से कोई लेना देना नहीं है, यानी जो हम फेथ वाली बातें करते हैं, भगवान है, ऐसा है वैसा है, धर्म है, उसका science से लेना देना नहीं है, लेकिन लिंक धीरे धीरे बनता जा रहा है science और स्पिरिचुअलिटी के बीच में। इस लिंक को बनाने में बहुत ही बेहतरीन काम जो आपका करा है वो करा है मार्सेलो ग्लेरिस ने, ग्लेसिस ने। और ये जो काम करा है इसके लिए इन्हें एक्चुअल में टेम्पलेटन प्राइज मिला है, टेम्पलेटन प्राइज मिला है 2019 का। कीप this in mind. कहाँ के हैं ये? ब्राजील के हैं, फिजिसिस्ट एंड एस्ट्रोनॉमर है।
चलें आगे। I hope यहाँ तक सभी को सारे पॉइंट क्लियर होंगे। फिर से एक बार बता देता हूँ क्योंकि काफ़ी लोग परेशान हैं पीडीएफ को लेके। आपको टेलीग्राम पर जाना है, टेलीग्राम पर सर्च करना है प्रतियोगिता मंत्रा। जब आप ये सर्च करोगे आपको वहाँ पर हमारा जो ग्रुप है वहाँ से आपको सारी पीडीएफ्स कंपाइल्ड मिल जाएगी। बिल्कुल भी परेशान मत होना। जो पीडीएफ में आप, जो मैं आपको अभी सेशन दे रहा हूँ इसकी भी, इससे पहले जो हमने सेशन डिस्कस करें उसकी भी, सो जो कल आपका इंग्लिश का था उसकी भी आपको पीडीएफ्स मिल जाएगी। पीडीएफ को लेके बिल्कुल भी परेशान मत होना। Dash codified first two laws of thermodynamics and de- deduced that the absolute zero of temperature is this. He was honored for this with the naming of Kelvin temperature scale. ये सवाल बढ़िया है, इसमें मैं स्टार बना रहा हूँ। ये स्टार बनाना हूँ ऐसा इसलिए इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पर आपको केल्विन तो कहीं दिख ही नहीं रहा। अब आप ढूँढने चले होंगे केल्विन को, लेकिन जो केल्विन है उनका दूसरा नाम भी है कुछ, जो उनका एक्चुअल नाम है वो इन चारों में से कोई है। कोई मुझे आंसर बता सकता है? William Crookes, William Thomson, Robert Hooke या लुई अल्वारेस? बताओ फटाफट से, किसने पहले दो लॉज बताए थे थर्मोडायनेमिक्स के? उसी ने यह भी बताया था जो एब्सोल्यूट जीरो है, यानी जो आपका टेम्परेचर कम से कम जा सकता है वो 273.15 डिग्री सेल्सियस है माइनस का। ऑटोमेटिकली एक रिलेशन भी बन गया आपका कि जो सेल्सियस है उसका केल्विन से क्या रिलेशन है। जो भी सेल्सियस में टेम्परेचर होगा उसमें ये जोड़ दो, आपका केल्विन में टेम्परेचर आ जाएगा। जिसे नहीं पता कॉपी पेन उठा लो, this is important. William Thomson, फटाफट नोट करो। विलियम क्रूक्स नहीं होगा खुशबू, फटाफट से नोट करो। William Thomson would be the correct answer. इन्हें लॉर्ड केल्विन के नाम से भी जाना जाता था एंड विलियम थॉम्सन इस सवाल का आपका सही आंसर होगा। जो पहले दो लॉ हैं ये इन्होंने ही बनाए थे। आगे चलते हैं। Who invented the atomic battery in 1912? 1912 में आपकी एटॉमिक बैटरी किसने बनाई थी मैं आपको बता देता हूं। इनमें से किसने, आ, जिसे भी ऑप्शन ब्लर दिख रहे हैं एक बार अगर वीडियो क्वालिटी बढ़ा सकते हो तो बेटर रहेगा आपके लिए। एटॉमिक बैटरी किसने बनाई थी? Henry Moseley. Henry Moseley, Henry Moseley ने एटॉमिक बैटरी का आपका आविष्कार करा था। Benjamin Franklin, Louis Pasteur, Alessandro Volta, Volta इनसे डायरेक्टली एसोसिएटेड नहीं है एटॉमिक बैटरी से। Henry Moseley would be the correct answer. आगे चलो। अ नॉटिकल माइल, अब ये नॉटिकल माइल क्या है, इसकी जरूरत क्या है अलग से, इसकी जरूरत क्या है अलग से। A nautical mile is equal to dash. अब हम सड़क पे ट्रैवल करते हैं तो तो अपने लिए सीधा हम किलोमीटर या माइल में नाप लेते हैं, लेकिन जब हम ट्रैवल करते हैं ओशियन में, वाटर में, तो हमें लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड के हिसाब से चलना पड़ता है। इसीलिए जो आप ट्रैवल करते हो जब ओशियन के केस में, उस केस में आपको नॉटिकल माइल का आविष्कार आपको यूज करना पड़ता है। इसी से जुड़ा है नॉट.
ये भी ध्यान में रखना। जो हम स्पीड नापते किलोमीटर पर आवर में, अगर इसी टाइप से अगर आप नॉट पर आवर में, नॉटिकल माइल में नापने लगोगे तो उसमें नॉट एसोसिएट हो जाता है उस चीज़ से। आगे चलते हैं। 1852 मीटर्स का एक नॉटिकल माइल होता है। एक नॉटिकल माइल होता है 1852 मीटर्स का। आ, काफ़ी सारे लोगों का आंसर गलत है, जिसका भी गलत है देखो गलत होना, अगर अभी गलत है कोई टेंशन नहीं है, सेशन के बाद भी अगर गलत है तो दिक्कत की बात है। कॉपी पेन आई होप बिना मेरे कहे नोट कर ली होंगी ये चीज़ें। ऑप्शन नंबर सी 1852, ऑप्शन नंबर सी आ रहा है सुथर का, सी नहीं होगा, 1852 होगा। फटाफट से नोट करो। Which of the following stars is nearest to the sun? Sun के सबसे पास कौन सा स्टार है? शुभम आपको इसकी पीडीएफ जो है टेलीग्राम ग्रुप पे मिल जाएगी, प्रतियोगिता मंत्र आपको सर्च करना है, आपको सारी पीडीएफ कंपाइल्ड मिल जाएगी। Which of the following stars is nearest to the sun? Nearest to the sun इनमें से कौन सा है बताओ? सीरियस, डेनेब, प्रॉक्सिमा सेंचुरी, क्या होगा इनमें से आंसर? ये काफ़ी ज़्यादा आपने न्यूज़ में भी सुना होगा, ये नाम काफ़ी बार आता है आपका न्यूज़ के अंदर, न्यूज़पेपर्स के अंदर। प्रॉक्सिमा सेंचुरी जो है ये आपका सबसे पास है सन के, और पास का मतलब ये नहीं है कि दो चार साल में पहुंच जाओगे, लाइट ईयर्स डिस्टेंस है। लाइट ईयर क्या होता है कि लाइट एक साल में कितना ट्रैवल कर रही है, यानी वो एक्चुअल में बहुत ही बड़ा डिस्टेंस हो गया। ऐसा नहीं कि हम वहाँ जा सकते हैं, अभी अपने पास इतनी बढ़िया टेक्नोलॉजी नहीं है कि हम एक्चुअल में वहाँ पर ट्रैवल कर पाए। नियरेस्ट टू द सन लिखो कॉपी में, आगे लिखो स्टार, आगे लिखो Proxima Centauri. A traditional battery, जो पहले बैटरी चलती थी, contains which of the following chemicals? कौन सा ऐसा केमिकल है जो उसमें पाया जाता है? सिर्फ एक बात ध्यान रखना, जो बैटरी है वो एसोसिएट है, एसोसिएटेड किससे है? एसिड से। ये बात तो पक्की है, एसिड निकलता था, मूवी वगैरह भी बड़ी देखते हो, गंगा जल वगैरह भी शायद देखी होगी। तो वो कोई ऐसा एसिड है जो बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांग है। स्ट्रांग एसिड ज़रा पहचान के बताओ मुझे इसमें से। H2SO4 sulphuric acid, sodium bicarbonate ना, इथेनॉल नहीं, इथाइलिन ग्लाइकॉल नहीं, सल्फ्यूरिक एसिड जो दिख रहा है, हाँ सर ये स्ट्रॉन्ग एसिड है, इसका मतलब सल्फ्यूरिक एसिड ही पाया जाता होगा आपका बैटरी के अंदर। अब इसमें क्या होता है, बैटरी के अंदर जो आयनाइजेशन होता है सल्फ्यूरिक एसिड का, जिससे आपकी जो पावर है वो प्रोड्यूस होती है। ऑप्शन नंबर टू होगा H two S O four. फटाफट से नोट करो, जिसने नहीं नोट करा आगे चलते हैं। Which instrument is used to measure the intensity of light? यहीं पर बात रुक जानी चाहिए। Produced by an unknown source in terms of a standard source. अब इस बात का क्या मतलब है इसे समझते हैं।
इस बात का ये मतलब है कि आपके कहीं पे आपको पता है कि इससे सर्टेन अमाउंट ऑफ एनर्जी निकल रही है, इसके कंपैरिजन में इससे पाँच टाइम्स एनर्जी निकल रही है, ऐसा कुछ यहाँ पे इसका मतलब है। यानी basically you are comparing the intensity of light of two sources, इससे वर्सेस इससे। डायनेमोमीटर तो डायनेमो तो एसोसिएटेड है इलेक्ट्रिसिटी मैग्नेटिज्म से, कैलिपर भी इससे एसोसिएटेड नहीं है। वर्नियर कैलिपर, अगर आप वर्नियर कैलिपर की बात करते हो तो वो मेजरमेंट से एसोसिएटेड है, वर्नियर कैलिपर। एमीटर की बात करते हो तो इलेक्ट्रिसिटी से एसोसिएटेड है। ऑप्शन ही अपने आप बचा फोटो। फोटो का मतलब है क्या? फोटो का मतलब लाइट, यानी लाइट को मीटर यानी नापने से जुड़ा हुआ कोई ऐसी चीज। आई होप पॉइंट समझ आ गया होगा। कोई ऐसी चीज जो इंटेंसिटी ऑफ लाइट को नापने में मदद करती है, फोटोमीटर होगा इसका सही आंसर। आगे चलो, आई होप यहाँ तक सभी को पॉइंट बिल्कुल क्लियर होगा। पीडीएफ का आपको मैं बता देता हूँ, टेलीग्राम चैनल आपको सर्च करना है, टेलीग्राम पे प्रतियोगिता मंत्रा, जैसे ही आप प्रतियोगिता मंत्रा सर्च करोगे आपको वहाँ पे चाहे ये आज वाले सेशन की पीडीएफ हो, चाहे वो कल जो हमने इंग्लिश का आपको सेशन दिया था दीप्ति मैम ने वो हो, या फिर आने वाले सेशन, तो सब कुछ आपको वहाँ मिल जाएगा। बस आपको ग्रुप ज्वाइन करना है टाइम से, जिससे आप कंटेंट को लेके बिल्कुल भी परेशान ना हो। सिंगल आपको स्टॉप सोल्यूशन मिल जाएगा एंड कंपाइल्ड पीडीएफ आपको वहाँ पे ईजिली अवेलेबल होगी। Identify the unit of measuring intensity of sound. Sound को जब आप नापते हो तो इनमें से किसमें नापते हो? फटाफट से बताओ भाई। डेसिबल्स, कैंडेला, नॉट्स और एम्पियर। डेसिबल, डेसिबल। और एक और चीज ध्यान दो, बड़ी कमाल की बात यह है कि जो पीडीएफ है, पीडीएफ आपके पास 100% अवेलेबल है, लेकिन अगर आप सेशन साथ साथ अटेंड करोगे तो पीडीएफ को आपको सिर्फ रेफर करना है रिवीजन के लिए। अगर सिर्फ पीडीएफ पे जाओगे उससे बढ़िया है पूरा सेशन देखो, एंड में जाने से पहले वहां से रिवाइज करो, टेंशन ही खत्म। ऐसा ना हो सिर्फ पीडीएफ डाउनलोड कर लो, सेशन ना देखो। सेशन ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इससे लिंक्ड आपकी पीडीएफ है। तो यहाँ पर लाइव जब भी मैं आऊँगा आप ही के लिए आ रहा हूँ, आपको भी ज्वाइन करना है, जिससे हम ऐसे ही सेशंस आपको बेहतरीन बेहतरीन आगे भी देते रहे। डेसिबल, कैंडेला, नॉट्स, एम्पियर, इसमें से बस मुझे बता दो कि अगर मैं एक बोट में बैठा हूं, आंसर आपके रेफरेंस के लिए जो है डेसिबल साउंड का भी मैं बताता हूं। एक बोट में बैठा हूं, बोट एक स्पीड से चल रही है, इन चारों में से किससे मैं उसकी स्पीड नापूंगा? एक बोट में बैठा हूं मैं, मान लो, किससे नापूंगा मैं इसकी स्पीड? कैंडेला, डेसिबल्स, not से एम्पियर। देखें जरा कहां तक लेवल जा रहा है दिमाग का। बोट है, शिप है, सबमरीन है, कोई सी भी ऐसी चीज है, किससे नाप सकते हैं हम?
नॉट से। अभी याद करो मैंने आपको बताया था नॉटिकल माइल की जब हमने बात करी थी, जो नॉटिकल माइल था वो आपको एसोसिएटेड था, वो आपका latitudinal distance, longitudinal, basically ocean से। ये था डिस्टेंस की यूनिट। जो नॉट है वो आपकी स्पीड की यूनिट है। कोई बोट है वो कितने नॉट से चल रही है, हम इस टाइप से बोलते हैं चीज़ों को। इस साउंड वाले का आंसर होगा डेसिबल, और नॉट वाला जो मैंने अभी आपसे बोट का पूछा था, ये जो बोट मैंने आपको बना के दी है, ये बोट किस स्पीड से ट्रैवल कर रही है, इसका आंसर आप देंगे सर्टे एक्स नॉट्स, यानी इतने नॉट्स में, यानी नॉट्स होगी इसकी, नॉट होगी इसकी यूनिट। आगे चलो, according to dash pressure is equal to the force divided by area on which it acts. अब प्रेशर वर्ड आते ही अब आपने प्रेशर वर्ड से किसी चीज को एसोसिएट कर रखा है। एक और स्टेटमेंट बताता हूं, pressure is transmitted equally in all directions. ये स्टेटमेंट ज्यादा आपने सुनी होगी, मैं जानता हूं, लेकिन फिर भी कोशिश करो ऑप्शंस को एलिमिनेट करो कि कौन कौन सा नहीं हो सकता, कौन कौन सा नहीं हो सकता, फटाफट से हटाओ। न्यूटन लॉ हो सकता है सर, न्यूटन लॉ अगर आप फो, फोर्स की बात करो तो फोर्स और एरिया का रिलेशन नहीं देता, ये देता है आपका मोमेंटम, बेसिकली वेलोसिटी एक्सेलरेशन से लेना देना, ये नहीं हो सकता। स्टीफन बोल्ट्जमैन लॉ जो है वो आपका रेडिएशन से एसोसिएटेड है, ब्लैक बॉडी रेडिएशन से, ये भी नहीं हो सकता। हुक्स लॉ जो आपका है ये आपका इलास्टिसिटी वगैरह से रिलेटेड है, ये भी नहीं हो सकता। क्या बचा? पास्कल्स लॉ बचा, जो कि ऑटोमेटिकली आपका रिलेट करता है प्रेशर से, तो डबली श्योर हम हो गए कि इसका आंसर होगा पास्कल्स लॉ। यानी ये कह रहा है pressure is equal to the force divided by the area on which it acts. जैसे कि अगर मैं आपसे बात करता हूँ इस टाइप से कोई एरिया है, अब मैं कोई एक ऑब्जेक्ट यहाँ पे रख रहा हूँ, इस टाइप से मैंने रखा है, ये 10 किलो का ऑब्जेक्ट है, ये केस नंबर 1 है, यही केस नंबर 2 है, मैंने इसे ऐसे रख रखा है, तो बस मुझे ये भी 10 किलो का है, मुझे बताओ ज़्यादा प्रेशर मोर किस में होगा, 1 में या 2 में? प्रेशर ज़्यादा किस में होगा? अगर मैं फ्लोर की बात करता हूँ, 1 में या 2 में ज़्यादा प्रेशर किस पे होगा, 1 में या 2 में? 2 में। रवि का आंसर आया 2, प्रसन्नजीत 2। फटाफट से बताओ भाई, रवि, प्रसन्नजीत 2 आ रहा है आंसर। देखो एरिया कम होगा तो प्रेशर ज्यादा होगा, ज्यादा होगा। आरती, अंकुर, विजू, बढ़िया 2। यहाँ पे एरिया कम है, एरिया कम का मतलब छोटे से एरिया में ज्यादा फोर्स लग रहा है, बहुत बढ़िया। रितु, प्रिया, अवेश, आंसर करेक्ट होगा 2। प्रेशर ज्यादा 2 के केस में होगा, यहां पर कम प्रेशर होगा, कम प्रेशर होगा, यहां पर ज्यादा प्रेशर होगा।
ये एरिया कम है जिसकी वजह से ज़्यादा प्रेशर यहाँ पे लगेगा। बिल्कुल सही, आगे चलते हैं, अगला सवाल देखते हैं। Rajat has hypermetropia, what type of lens will the ophthalmologist recommend to correct his vision. अब यहाँ पर देखो क्या कमाल की बात है, अब उसने आपको एक वर्ड तो दे दिया, इसका मतलब आप गौर भी नहीं फरमाओगे, लेकिन हो सकता है अगली बार वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन में आपको देखने को मिल जाए। सबसे पहले तो मुझे बताओ क्या ये एसोसिएटेड है ब्रेन से, क्या ये एसोसिएटेड है ईयर से, ए बी, क्या ये एसोसिएटेड आई से, या क्या ये एसोसिएटेड आपके लंग्स से? पहला सवाल तो मेरा ये बनता है। उसके साथ साथ हम क्या करेंगे, दूसरी चीज़ों को भी डिस्कस करेंगे। ये ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट जो होता है ये आपकी आंखों की बीमारी को दूर करने में काम करता है। जो ऑप्टिशियन होता है वो वो होता है जो आपको चश्मा बना के देता है। थोड़ा सा फर्क है दोनों में। यहाँ पर रिकमेंड करता है ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट, यानी एक तरीके का ये मानो ये बता रहा है क्या दिक्कत है, और जो वो काम आपका बनाकर दे रहा है वो है ऑप्टिशियन। अब हाइपरमेट्रोपिया के केस में क्या होता है, कॉन्वेक्स लेंस का इस्तेमाल करना पड़ता है। क्यों करना पड़ता है? कौन इस टाइप की आई होती है और किसी वजह से कोई वीकनेस आ गई, आंख बड़ी हो गई, जो रेज होती है ऑब्जेक्ट की वो आपकी सही से नहीं मिल पाती। अब इस टाइप से कोई पंगा आ रहा है, अब हम क्या करें, इसके लिए हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पे एक अलग से हम लेंस लगा सकते हैं चश्मे के रूप में, तो ये रेज थोड़ी सी आगे मिलते मिलते यहाँ पर आपकी सही रेटिना के ऊपर मिल जाएगी और इमेज बन जाएगी साफ। हाइपरमेट्रोपिया को काट दो, मायोपिया का आंसर दो, मायोपिया का आंसर दो। मायोपिया का आंसर आ रहा है खुशबू, आरती, रवि, अमित, प्रसंजीत, प्रिया, कॉन्केव, बिल्कुल सही। कॉन्केव आएगा मायोपिया के केस में आंसर, और हाइपरमेट्रोपिया के केस में आएगा कॉन्वेक्स, बिल्कुल सही। विक्रम, अमित, मयंक, विजू। आगे चलते, the term blood moon is used to refer to क्या? जो ब्लड मून एक टर्म है, ये आपने सुना होगा। ब्लड मून इसे इसलिए बोलते हैं क्योंकि चांद इस समय लाल रंग का हल्का सा दिखता है, यानी कुछ ना कुछ जरूर चांद पे हो रहा है जो हमें अर्थ से दिख रहा है लाल रंग का। अब सबसे पहली तो बात मैं ये बताता हूँ, बहुत लोगों को कंफ्यूजन होती है कि लूनर एक्लिप्स और सोलर एक्लिप्स नहीं समझ आ रहा कौन सा कब हो सकता है। मैं सबसे पहले तो आपको इसका तरीका बताता हूँ कैसे आपको पहचानना है। तीन चीजें हैं अपने पे, एक है सन, एक है मून, एक है अर्थ। मुझे बताओ इसमें से क्या प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है। पहला कॉम्बिनेशन तो ये है, दूसरा कॉम्बिनेशन ये है, तीसरा कॉम्बिनेशन है अर्थ सन मून। यानी ऐसा वन टू और थ्री में से क्या है जो बन ही नहीं सकता।
अरे ध्यान से देखो, क्या अर्थ और मून के बीच में सन आ सकता है? प्रैक्टिकली पॉसिबल ही नहीं है। सन कितना बड़ा है, क्या अर्थ और मून के बीच में आ सकता है? तो ये तो है ही नहीं पॉसिबिलिटी। सिर्फ ये दो बचे, इन्हें हमें डिकोड करना है। डिकोड करने का भी तरीका समझो कि अगर सन यहाँ पर है और आपका अर्थ यहाँ पर है और मून बीच में है, तो इसका मतलब इस एरिया में कुछ पंगा हो रहा होगा, यानी इस समय यहाँ पर तो दिन हो रहा होगा। सोच के देखो, अब दिन हो रहा है और सूरज से कोई बात जुड़ी है, तो क्या मैं इसे सूर्य ग्रहण बोल सकता हूँ? क्या ये सोलर एक्लिप्स का केस है? पहले वाला बताओ, नंबर वन, क्या ये सोलर एक्लिप्स का केस है? क्योंकि दिन में हो रहा होगा तभी तो देखो यहाँ से रेज आके टकरा रही होंगी, यहाँ अंधेरा हो रहा होगा, यहाँ पर कुछ नहीं दिख रहा होगा, अम्ब्रा पेनम्ब्रा ये सब केसेस जो बनते हैं अपने। हाँ, ये सोलर एक्लिप्स का केस हो गया। दूसरा केस समझो, अगर सन तो हमने यहीं पे छोड़ दिया, हमने आगे क्या करा, अर्थ को बीच में ले लिया, मून को यहाँ पे ले लिया। अब ये जो केस बन रहा है कि भैया चांद सही से नहीं दिख पा रहा, तो क्या ये रात को होगा? क्योंकि हमें तो इस एरिया में दिखेगा ना कि चांद नहीं दिख रहा, तो ये होगा रात को, यानी ये अपने लिए रात वाली कंडीशन होगी। रात को चांद वाला पंगा होता है तो यानी लूनर एक्लिप्स होगा इस केस में आंसर अपना। और यहाँ पर होता क्या है उस चीज को भी ध्यान से समझो, जो अर्थ की आपकी सरफेस है, जो एटमॉस्फेयर अर्थ के चारों तरफ है, उससे जब सन की रेस टकरा कर जाती हैं तो यहाँ पर वो टूट जाती है। टूट कर क्या होता है, आगे तक बाकी नहीं जा पाती, सिर्फ रेड जा पाती है, क्योंकि रेड की वेवलेंथ अलग होती है, रेड का जो डिस्पर्जन डेविएशन होता है वो कम होता है, कम डेविएट होती है, तो चांद के ऊपर हल्की लाल रंग की आपको लेयर दिखती है। लाल रंग से अगर आपको दिखेगा तो क्या मैं कह सकता हूँ ब्लड जैसा दिखेगा। ब्लड जैसा दिखने के चक्कर में से ब्लड मून नाम दिया जाता है। सभी लोग भाई एक बार मुझे बताओ, सभी को पूरा का पूरा लूनर एक्लिप्स और सोलर एक्लिप्स समझ आया या नहीं आया? इससे बाहर एक्लिप्स में सवाल नहीं बनना, अगर इतना कर लिया तो समझो सब कर लिया। चलो बढ़िया है, बढ़िया, आगे चलते हैं, अगला सवाल देखते हैं। इसका आंसर ब्लड मून का आपके लिए होगा lunar eclipse. Which instrument is used to measure blood pressure? फिर से सवाल रिपीट है ये वाला, ठीक है। और फटाफट से मुझे इसका आंसर दो, ग्लूकोमीटर, स्फिग्मोमैनोमीटर, थर्मोमीटर, लैक्टोमीटर। अमित कौन से वाला पोर्शन नहीं आया उसमें समझ बताओ। स्फिग्मोमैनोमीटर जो होगा इसका करेक्ट आंसर होगा। ये ना ब्लड प्रेशर नापने में कहा था, पिछली बार मैंने आंसर बताया था, इस बार मैं आपसे पूछूंगा इनमें से कौन सा ऐसा है जो ब्लड की शुगर से एसोसिएटेड है? ब्लड की शुगर से कौन सा एसोसिएटेड है इन चारों में से?
अमित अभी इस वाले क्वेश्चन पे फटाफट से फोकस करते हैं, सेशन एंड होने के बाद एक बार उसे अच्छे से दोबारा देखना, डेफिनेटली समझ आ जाएगा। ग्लूकोमीटर, ग्लूकोमीटर ब्लड की शुगर से यानी ग्लूकोज से एसोसिएटेड है, और स्फिग्मोमैनोमीटर जो है आपका ब्लड प्रेशर से एसोसिएटेड है, बिल्कुल सही। आगे चलते हैं, टेम्परेचर से एसोसिएटेड है थर्मोमीटर, लैक्टोमीटर जो आपका है वो एसोसिएटेड है मिल्क की प्योरिटी से। ओरियन कंस्टलेशन जो होता है, ओरियन कंस्टलेशन जो होता है वो इन चारों में से कौन सा होता है? बढ़िया सवाल है ये, इससे दो तीन सवाल आए हैं, सिंगल सवाल नहीं, बहुत सारे सवाल देखने को मिले। ओरियन कॉन्स्टेलेशन जो होता है, और हमेशा ध्यान रखना इन चीज़ों को फोटो से अगर पढ़ोगे ना बेहतरीन तरीके याद होगी। ओरियन कॉन्स्टेलेशन में क्या होता है कि इस टाइप का जो आपके जो तारे होते हैं, कॉन्स्टेलेशन होता है, जब बहुत सारे तारे अगर आपको एक साथ दिख रहे हैं तो कोई पैटर्न सा बना रहे हैं, वो जो पैटर्न बनता है जो आपको यहाँ अर्थ पे से दिखता है उसे कॉन्स्टेलेशन आप नाम देते हो। अलग अलग कॉन्स्टेलेशन होते हैं बहुत सारे। तो ओरियन कॉन्स्टेलेशन जो होता है वो कुछ ऐसा दिखता है कि इस टाइप से आप कुछ मानो कि एक हाथ में उसने एक चीज़ पकड़ रखी है, दूसरे हाथ में उसने एक चीज़ पकड़ रखी है। आपको क्यों ना मैं फोटो से ही दिखाऊं। ये हंटर जो केस है, मुझे बताओ क्या अब भूलोगे? अब समझ रहे हो ना, एक हाथ में उसने पकड़ा हुआ है तलवार, एक हाथ में उसने पकड़ा हुआ है तीर कमान, अब नहीं भूलोगे, मुझे ऐसा उम्मीद है। हंटर जो होगा भाई हंट करने जा रहा है तभी इतना कुछ लेके जा रहा है ये, है ना। हंटर होगा इसका करेक्ट आंसर। अगले सवाल पे चलते हैं। What is the unit to measure, uh, what is the unit of measure of a magnetic field? Magnetic field को इसमें से किससे नापा जाता है? कोबाल्ट, ओम, एम्पियर या टेस्ला? बताओ। एलिमिनेट करो जो जो नहीं पसंद, जो जो मैग्नेटिक फील्ड से एसोसिएटेड नहीं है, हटाते जाओ फटाफट। आंसर दो कमेंट सेक्शन में भाई। टेस्ला आ रहा है, देखो कोबाल्ट तो बिल्कुल ही नहीं होगा, इसे तो भूल जाओ। ओम जो है वो रेजिस्टेंस की यूनिट है, एम्पियर जो है वो आपकी करंट की यूनिट है, जो टेस्ला है वो आपकी यूनिट है मैग्नेटिक फील्ड की। मैग्नेटिक फील्ड, टेस्ला एक और कंपनी भी है, एलॉन मस्क आपने नाम सुना होगा, एलॉन मस्क, टेस्ला और स्पेस एक्स, ये तीनों चीज़ें बहुत न्यूज़ में रहती हैं। हल्का हल्का फॉलो करते हुए चलना। एलॉन मस्क इन दोनों कंपनीज की सीईओ है, ये इलेक्ट्रिक कार्स बनाती हैं और ये आपका स्पेस से एसोसिएटेड कंपनी है स्पेस एक्स। आगे चलते हैं। I hope यहाँ तक सभी को सारे पॉइंट्स क्लियर होंगे। फिर से बता देता हूँ, जो अभी अभी जिसने ज्वाइन करा है कि जो प्रतियोगिता मंत्रा चैनल है आपको टेलीग्राम पे वो सर्च करना है, सारी पीडीएफ्स आपको वहाँ से मिल जाएगी, चाहे वो आज के सेशन की हो चाहे वो इससे पहले वाले इंग्लिश के सेशन की हो। आप अभी जाके फॉलो ज़रूर कर लेना, अभी जाके ज्वाइन कर लो ग्रुप को, जिससे आपका डेटा आपके पास अप टू डेट बिल्कुल रहे। Which of the, which one of the following is the largest recognized constellation?
इनमें से सबसे बड़ी कॉन्स्टलेशन जो हम मानते हैं कौन सी है? एंटिला, डोराडो, क्रक्स या हाइड्रा? बताओ भाई, हाइड्रा, क्रक्स, डोराडो, एंटिला। मैं आपको हिंट देता हूं, कुछ सांप से जुड़ा हुआ है। एंटिला नहीं होगा प्रसंजीत, ऑप्शन नंबर फोर आ रहा रवि का। फटाफट से बताओ, एंटिला। चलो हाइड्रा होगा इसका सही आंसर। हजारों तारे मान के चलो एक साथ, ये सब मिलके जो कॉन्स्टलेशन बनता है, एक सांप के जैसा वो बनता है, उसे हम हाइड्रा बोलते हैं। उसे माना जाता है कि वो सबसे बड़ी कॉन्स्टलेशन है। कॉपी पेन उठा लो, फायदा देखो सेशन का तभी है कि जब आप कॉपी में भी चीज़ों को नोट करो। ऐसा नहीं है सिर्फ सेशन को देखा और आगे चले गए, नहीं, कॉपी में नोट करो, बाद में पीडीएफ डाउनलोड करो, पीडीएफ से सवालों को रिलेट करो, जो जो सवाल गलत हुए थे उन सवालों को अपनी कॉपी में नोट करो। यही हार्डवर्क है जिससे आपका सिलेक्शन होने ही वाला है पक्का। Wind turbines convert dash energy to into mechanical energy. अब ये तो आसान सवाल है, ये सही होना चाहिए। ग्रेविटी, जो विंड टर्बाइंस होते हैं, आपने अगर आप कभी कहीं गए होगे घूमने, आपने हो सकता है इस टाइप का कुछ देखा हो कि ऐसा कुछ बहुत बड़ा सा लगा होता है और इसके ऊपर इस टाइप से बना होता है। ये विंड टर्बाइंस क्या करती हैं, ठीक है, ग्रेविटेशन को, काइनेटिक को, न्यूक्लियर को, केमिकल को। ये जो हवा आ रही होती है, हवा की जो काइनेटिक यानी मोशन वाली एनर्जी है, मूवमेंट वाली एनर्जी है, इसे कन्वर्ट करता है पावर के अंदर। इस टाइप से पंखा जो घूमता है, ये घूमता ही इसी वजह से क्योंकि जो हवा है वो इस पंखे की ब्लेड्स को धक्का देती है। काइनेटिक होगा बिल्कुल सही आंसर। आगे चलते हैं। द अप्रोक्सीमेट डायमीटर, स्टार बना रहा हूं, बढ़िया सवाल है, of the sun is dash times the diameter of earth. जो सन का डायमीटर है, यानी जो सन का ये वाला दूरी है, ये अर्थ के कितने गुना है? करीब करीब 146, 109, 123, 92। ये बढ़िया सवाल था, कॉपी में मेरे हिसाब से आपकी होना चाहिए। जहां पर भी मैं स्टार बना रहा हूं इसका मतलब ये है कि वो फ्यूचर के लिए भी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। डायमीटर करीब करीब 109 गुना आपका चलता है सन और अर्थ के डायमीटर्स का रेशियो, यानी अगर मैं सन के डायमीटर लिखूं तो आप ये कह सकते हो 109 अपॉन एक का इसका रेशियो चलता है। डायमीटर्स का रेशियो याद रखना, वॉल्यूम्स का रेशियो बिल्कुल भी नहीं है। आगे चलते हैं। डैश इज द हॉटेस्ट, भैया दो स्टार बना रहा हूं, बहुत बार बहुत बार ये सवाल अलग अलग exams में पूछा जाता है, RAILWAYS में भी, आपका SSC में भी बहुत बार ये सवाल आता है। ये तो हटा दो, मार्स को अर्थ को हटा दो, मरकरी वीनस में फाइट बची है, इनका आंसर दो मुझे।
पैड मैं समझा देता हूँ, सन तो है सबसे पास, उसके बाद है यहाँ पे आपका मरकरी, फिर है वीनस, फिर है अर्थ, फिर है मार्स। तो देखो मार्स तो बेचारा अर्थ से ठंडा होना चाहिए, इसे छोड़ दो, अर्थ को भी छोड़ दो, ये दोनों बचे फाइट में। अब कहने को तो मरकरी पास में है, लेकिन जो वीनस है उसका उसका जो एटमॉस्फेयर है वो इतना ज़्यादा डेंस है, वो इतना ज़्यादा एटमॉस्फेयर डेंस है कि इसके बाहर जो हवा है वो गर्म हवा, जो गर्मी है वो अंदर तो आ जाती है, बाहर नहीं जा पाती है। ऐसा मान लो आप कि एक तरफ तो आपने रखा हुआ है फ्राई पैन जिसे आपने गर्म कर रखा है नीचे से, ऊपर से हीट निकलती जा रही है, एक तरफ आपने रखा हुआ है कुकर। अब कुकर को आपने अगर सिम पर भी रखा हुआ है, कम फ्लेम पर भी रखा हुआ है, तो भी इसके अंदर से हीट बाहर नहीं जा पा रही, अल्टीमेटली ये ज़्यादा गर्म होगा। वीनस का एटमॉस्फेयर थिक होने की वजह से ये बाहर नहीं निकल पाता। Venus would be the correct answer. Venus जो है हॉटेस्ट प्लैनेट है आपके सोलर सिस्टम का। I hope यहां तक आप सभी को सारी बातें समझ आ गई होंगी। Which of the following elements is a metalloid? Metalloid क्या होता है? क्या ये सॉलिड एंड लिक्विड होता है? Option number A. क्या ये एसिडिक प्लस बेसिक होता है? क्या ये मेटल प्लस नॉन मेटल होता है? देखें जरा, पहले तो ये जानना मेरे लिए जरूरी है। Option number C, none of these. Silicon आ रहा है आंसर। फ्री कोर्स के लिए देखो ललित स्पेशल क्लासेस में आप देख सकते हो, हमने बहुत सारा कंटेंट आपको यूट्यूब पे Unacademy Plus की स्पेशल क्लासेस में दिया, आप उन्हें भी देख सकते हो। उसके साथ साथ आप इस कोर्स को भी ज्वाइन कर सकते हो। इसके साथ साथ सभी कोर्सेज आपको एक सिंगल प्लान में मिल रहे हैं। नन ऑफ दीज, बताओ भाई। ऑप्शन नंबर ए। क्या metalloid metal plus non metal होता है, एसिडिक और बेसिक एक साथ होता है, सॉलिड लिक्विड होता है? देखो अब मेटल की प्रॉपर्टीज भी शो करता है और नॉन मेटल की प्रॉपर्टीज भी शो करता है, कुछ कुछ कैसे करता है इस चीज को ध्यान से समझो। यानी ये मेटल भी है नॉन मेटल भी है, मेटल भी नहीं है नॉन मेटल भी नहीं है, यानी समवेयर इन बिटवीन। अब एसिडिक और बेसिक विक्रम आप कह सकते हो, लेकिन वो अल्टीमेटली मेटेलिक कैरेक्टर से एसोसिएटेड है। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो मेटलॉइड इनमें से कौन सा है? देखो टिन, बिस्मथ, फॉस्फोरस नहीं होंगे, सिलिकॉन होगा करेक्ट आंसर। ये क्या मैं कह सकता हूँ, ये आईसी जो इंटीग्रेटेड सर्किट की जो चिप्स होती है उसमें इस्तेमाल होता है। येस और नो फटाफट से बताओ। जो चिप्स बनती हैं, जो सॉफ्टवेयर आप जो लैपटॉप्स वगैरह होते हैं, मोबाइल फोन्स होते हैं, क्या उसमें इसका इस्तेमाल होता है? बिल्कुल होता है इसका इस्तेमाल आईसी चिप्स में। आगे चलते मिथाइल प्रोपेन। अब ये सवाल पे ध्यान देना, ये सवाल बढ़िया इसलिए है क्योंकि ये सवाल ऐसा है जिसे आप याद करने की जगह अगर आप समझोगे तो ही फायदा करेगा। Methyl propane is an isomer of what? Methyl propane क्या मैं कह सकता हूँ इस टाइप से बनेगा, यानी एक प्रोपेन मैंने बनाया, प्रोप का मतलब तीन, मिथ का मतलब एक, मैंने प्रोपेन बनाया उसके ऊपर एक मिथाइल चिपका। ये किसका आइसोमर है, यानी किसका भाई है, किसका रिश्तेदार है, किसका कजन है? देखो चार कार्बन वाली चीज है, ध्यान से देखो, चार कार्बन वाला कौन है? पेंटेन तो पांच होता है, प्रोपेन तो तीन होता है, हेक्सेन तो छह होता है, ब्यूटेन तो चार होता है। अरे सर यहां भी चार है, यहां भी चार है, इसका मतलब अपना काम बन गया। एन ब्यूटेन यानी सीधा सीधा ऐसा बनाया, ये तो है एन ब्यूटेन, और अगर तीन के ऊपर मैंने यही वाला हटा के यहां पर लगा दिया यानी ऊपर बना दिया, तो ये हो गया आपका मिथाइल प्रोपेन। बिल्कुल सही, नॉर्मल ब्यूटेन, एन ब्यूटेन, बिल्कुल सही आंसर आ रहा है सभी का। आगे चलते हैं भाई। Which gas in its solid state is also known as dry ice? One of the very few questions जो कि आपको हर एक साल कहीं ना कहीं देखने को मिलता ही मिलता है। फटाफट से बताओ कौन सी ऐसी गैस है जो सॉलिड स्टेट में होती है तो हम इसे ड्राई आइस के नाम से बोला जाता है। Solid CO2 is known as dry ice, ये कहावत आपने सुनी होगी बहुत जगह स्कूल में जब आप तैयारी कर रहे होगे, बुक्स में। CO2 यानी कार्बन डाइऑक्साइड का जो सॉलिड फॉर्म होता है, सॉलिड स्टेट होती है, इसे ड्राई आइस बोलते हैं। जिसे नहीं पता फटाफट से अपनी कॉपी में नोट कर सकते हो। The property of catenation is predominant in. Catenation का मतलब क्या होता है? कैटिनेशन का मतलब होता है रिश्तेदारी बना के रखना, यानी कैसे लंबी लंबी चेन्स बनाना, लंबी लंबी चेन्स बनाना। देखो कैटिनेशन में सी आ रहा है, चेन में भी सी आ रहा है, कार्बन में भी सी आ रहा है। कार्बन की ऐसी प्रॉपर्टी खास होती है कि लंबी लंबी चेन्स बनाता है। चेन बनाने की प्रॉपर्टी यानी लंबे लंबे पॉलीमर्स बनाना, ये प्रॉपर्टी सिर्फ कार्बन में पाई जाती है। इसलिए कैटिनेशन जो शो करता है सबसे ज़्यादा कार्बन ही शो करता है। इसी वजह से आपने देखा होगा आपके आसपास जितनी भी चीज़ें हैं उसमें से मैक्सिमम चीज़ें ऐसी हैं जो कार्बन से किसी ना किसी तरीके एसोसिएटेड हैं। Which of the following has a strong fruity fragrance? Fruit जैसी फ्रेग्रेंस इनमें से किसमें है? Methanoic acid, methyl chloride, methanol या फिर इथाइल एसीटेट। इनमें से ऐसा कौन है जिसकी फ्रूटी फ्रेग्रेंस है, जिसके फ्रूट के अंदर फ्रूट के जैसी स्मेल आती है? फोर वैलेंस इलेक्ट्रॉन बिल्कुल सही, इथाइल एसीटेट आ रहा है। प्रिया, खुशबू, विक्रम, अमित, सभी लोग आओ भाई फटाफट से कमेंट सेक्शन में। इथाइल आ रहा है। मैं ये कहूंगा यहीं पे चीज़ों को निपटाओ, सीखो, फिर आगे बढ़ो। अब पीडीएफ डाउनलोड करो, पीडीएफ से रिवाइज करो, फिर से सेशन को देखो, जहां जहां पे डाउट अपनी कॉपी में नोट करो और सेशंस को अभी से ज्वाइन करके अपनी तैयारी पे पूरी जान लगा दो। इंतजार किसी का भी मत करो, क्योंकि यही टाइम है। देखो नवंबर स्टार्ट हो गया, आपको पता है मार्च की स्टार्टिंग में एग्जाम है, मार्च को तो भूल जाओ, फरवरी सोच के चलो। फरवरी खुद, फरवरी जो है खुद भी छोटा है। और एक और चीज़ ध्यान से समझ लो कि तैयारी का परफेक्ट टाइम आपका यही है, ठीक है भाई। इथाइल एसीटेट की जो स्मेल होती है वो फ्रूटी होती है, वो फ्रूटी स्मेल होती है इथाइल एसीटेट की।
इथाइल एसिटेट जो होता है फ्रूटी स्मेल होती है उसकी। आगे चलते हैं। The property of catenation is predominant in, property of catenation predominant, ये सवाल हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया, इस पर ज़्यादा टाइम नहीं लगाएंगे। कार्बन इसका आंसर है, क्यों है? क्योंकि ये लंबी लंबी चेन्स बनाता है। Buckminster's fullerene is an allotrope of what? Buckminster's fullerene जो है आ, किसका एलोट्रॉप है इनमें से? कार्बन, आयरन, फॉस्फोरस या बोरॉन? कार्बन। कोई मुझे बता सकता है कितने कार्बन होते हैं इसमें? C sixty, C fifty, C forty eight या C seventy? A, B, C या D? C sixty, C fifty, C forty eight या सी सेवेंटी? कार्बन इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। बकमिनिस्टर फुलरीन जो है एक फुटबॉल टाइप की आपकी एक शेप बनती है जिसमें कि इस टाइप से आप मान सकते हो बहुत सारे अलग अलग जुड़े होते हैं, फुटबॉल जैसा स्ट्रक्चर एक बनता है। मैं लिख देता हूँ इस पे, समवॉट लाइक अ बॉल और अ फुटबॉल। सी सिक्सटी यानी साठ कार्बन होते हैं, साठ कार्बन होते हैं, याद रखना बकमिनिस्टर्स फुलरीन के अंदर। I hope यहाँ तक पॉइंट क्लियर होगा। पीडीएफ के लिए आपको क्या करना है, टेलीग्राम चैनल पे जाना है, प्रतियोगिता मंत्रा वहाँ पे सर्च करके ग्रुप को ज्वाइन करना है। वहाँ पे इस सेशन के साथ साथ जो इससे पहले वाला सेशन था या आने वाले जितने सेशन है सबकी पीडीएफ आपको वहाँ हंड्रेड परसेंट फ्री ईजिली मिल जाएगी कंपाइल्ड फॉर्म में। आप ज्वाइन जरूर कर लेना जिससे आप डेटा से बिल्कुल अप टू डेट रहो। इसका आंसर होगा carbon. Which of the following is an aldehyde? अब ये एल्डिहाइड क्या है? अगर एल्डिहाइड की पहचान है सिर्फ तभी ये आंसर आ सकता है, अदरवाइज इसका आंसर बताना थोड़ा सा मुश्किल है। देखो प्रॉप की बात करता हूं तो सब जगह तीन तीन है, तो यहां से तो काम नहीं बनने वाला, यहां से काम बनेगा। इसमें आइन है, इसमें ऑल है, इसमें ए एल है, इसमें ओन है। अब एल्डिहाइड में जो लगता है वो क्या लगता है? एल्डिहाइड में लगता है, फटाफट बताओ, ए एल सफिक्स, बहुत बढ़िया, विक्रम, रितेश, रवि, अमित, खुशबू, प्रोपेनॉल नहीं, खुशबू प्रोपेनॉल नहीं होगा, एल्डिहाइड है, लास्ट में एल होता है, बिल्कुल सही। फटाफट से बताओ भाई सभी लोग, एल लगता है, बिल्कुल सही है, जिसका भी जो भी कह रहा है एल लगता है, बिल्कुल सही है। एल्डिहाइड इसमें से वो होगा जिसके एंड में एल लगता है। इसी टाइप से एल्डिहाइड की जगह एल्कोहल सवाल पूछता तो क्या आंसर होता? एल्कोहल के केस में देखो ओएल लगता है, ऐसी कीटोन के केस में एल का एनकाइन के केस में सबका आप अलग अलग चीज़ों को डिकोड कर सकते हो, ठीक है। जो आपका प्रोपेनल है यानी एल की पहचान से आप कह सकते हो एल्डिहाइड होगा।
आगे चलते हैं। कीटोन के केस में जैसे ओन लग जाता है फॉर योर रेफरेंस, जैसे ये कीटोन होगा, ये एल्काइन ग्रुप होगा, ऐसे करके भी आप चीज़ों को पढ़ सकते हो। आगे चलते हैं। Which of the following destroys the ozone layer. अब यहां पर कौन सा ऐसा है, कौन सा ऐसा है जो कि ओजोन को डिस्ट्रॉय करता है? क्लोरीन, सल्फर, कार्बन या फिर सिलिकॉन। सल्फर, कार्बन या सिलिकॉन। देखो कार्बन नहीं होगा, अगर अगर सिर्फ कार्बन है। विक्रम एक बार सोच के देखो, सीएफसी जो है ना वो क्लोरोफ्लोरोकार्बन, बेसिकली उसमें क्लोरीन भी है, फ्लोरीन भी है, कार्बन भी है। अब यहाँ पर कार्बन क्लोरीन में हो गई डिबेट, फिर किसे चूज करा जाए? देखो रवि मैं एक बात बताता हूँ, अल्टीमेटली आपको कुछ ईमानदारी खुद से भी रखनी है कि आपको क्वेश्चन पढ़ना है, उससे आपको खुद ट्राई करना है। It will be, it will be more of your you know honesty kind of a thing. Are you understanding the point कि ऐसा नहीं है आंसर ग्रे हो रहा है, ऐसा हो रहा है, वैसा हो रहा है। Try to understand the whole concept of this class, इसका पूरा फायदा उठाओ चीज़ों का। Chlorine, sulphur, carbon, silicon. Ozone layer को डिस्ट्रॉय करने में जो मेन कल्प्रिट है वो आपका है क्लोरीन। ये सवाल रिपीट है, इस पे ज्यादा टाइम नहीं लगाएंगे हम। What is deposited on iron in the process of galvanization? अभी गैल्वेनाइजेशन वर्ड को देखते ही दो चीजें होती है, एक तो आयरन होता है और यहाँ पे एक और चीज होती है, बचपन में शायद पढ़ा होगा, मैं आपको बता देता हूँ, जिसमें आयरन के ऊपर किसी और चीज की लेयर जमा हो जाती है जिससे उसके रस्टिंग को रोका जाता है। रस्टिंग को रोकने के लिए इसका इस्तेमाल करा जाता है। जिंक, जिंक, जिंक बिल्कुल सही आंसर होगा। जिंक जो होता, अब मुझे फटाफट से कॉम्बिनेशन बताओ कि अंदर जिंक होता है, ऊपर आयरन होता है, ये तो है combination number one. Combination number two बताओ, अंदर आयरन होता है, ऊपर जिंक होता है। कॉम्बिनेशन नंबर वन सही है, कॉम्बिनेशन नंबर टू सही है। जिंक ऊपर जिंक, ऑप्शन नंबर टू अंदर जिंक बाहर नहीं। विक्रम अंदर आ, अच्छा आयरन अंदर लिखा है फिर ठीक है। कॉम्बिनेशन टू बिल्कुल सही होगा, जिसे नहीं भी पता मैं बता दूं कॉम्बिनेशन टू सही होगा। बेसिकली जो जिंक होता है वो ज़्यादा रिएक्टिव होता है आयरन से, ठीक है, तो जिंक उसके ऊपर कोटिंग एक बना लेता है जो कि प्रोटेक्टिव कोटिंग होती है। प्रोटेक्टिव कोटिंग से फायदा ये होता है कि ये डायरेक्टली जो आयरन है ना, ये आपका एटमॉस्फेयर के कांटेक्ट में नहीं आ पाता। एटमॉस्फेयर के कांटेक्ट में जब ये नहीं आ पाएगा तो इसे वहाँ से मॉइस्चर नहीं मिलेगा, ये आपका ऑक्सीजन, एयर, वाटर नहीं मिलेगा, तो इसकी रस्टिंग नहीं होगी। इसी वजह से गैल्वेनाइजेशन करा जाता है, ये बात ध्यान रखना।
इसका आंसर जिंक होगा for your reference. What which of the following metals is the most reactive metal. अब आपको क्या करना है, इन चारों में से चूज करना है। ऐसा नहीं आप पोटेशियम का नाम ले लोगे, सोडियम, इन चारों में से मुझे बताओ सबसे ज्यादा रिएक्टिव कौन सा है। विच ऑफ द फॉलोइंग, यानी इनमें से बताना है। जिंक, कॉपर, आयरन। देखो जिंक और आयरन में तो जिंक जीता था तो इसे हटा दो। कॉपर बेचारा कम रिएक्टिव होता है, नीचे आता है रिएक्टिविटी टेबल में, ये भी नहीं है। बचा कैल्शियम और जिंक, कैल्शियम और जिंक बचा है। कैल्शियम होगा बिल्कुल सही आंसर। जो कैल्शियम है सबसे ज्यादा रिएक्टिव है इन चारों में से, ये तीन नहीं है, कैल्शियम होगा इसका सही आंसर। मोस्ट डक्टाइल मेटल, फिर से गौर फरमाओ, विच ऑफ द फॉलोइंग, यानी इनमें से बताना है सबसे ज्यादा डक्टाइल कौन सा है। डक्टाइल क्या होता है? डक्टाइल क्या होता है? क्या डक्टाइल ये पहला केस तार बनाने वाला केस है या दूसरा केस डक्टाइल शीट बनाने वाला केस है? वन और टू बताओ फटाफट से, शीट या तार। वायर बनाने का केस है डक्टाइल, डक्टिलिटी, या फिर शीट बनाने का है? गोल्ड, गोल्ड बिल्कुल सही आ रहा है आपका आंसर, जिस जिसका भी गोल्ड आ रहा है, खुशबू, विजू, हरित, अमित, विक्रम, प्रिया, वायर, वायर बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। नई सर्वे शीट नहीं होगा, अमित शीट नहीं होगा, क्लियर कर देता हूं मैं। एक चीज होती है मैलिएबिलिटी, एक चीज होती है डक्टिलिटी, दोनों में फर्क समझना। एक होती है मैलिएबिलिटी, एक होता है डक्टिलिटी। डक्टिलिटी जो होती है वायर्स पतली, बेसिकली पतली तार बनाने की प्रॉपर्टी होती है, पतली शीट बनाने की प्रॉपर्टी जो है आप कह सकते हो मैलिएबिलिटी है, और दोनों इंटर रिलेटेड होती है। ऐसा बिल्कुल मत समझना कि दोनों अलग अलग चीज़ें हैं। Let me be very clear on this, दोनों चीज़ें एसोसिएटेड एक दूसरे से ही है, आपको पता होना चाहिए, ठीक है। अब डक्टाइल जो है इनमें से कौन सा है? गोल्ड सबसे ज़्यादा डक्टाइल है। आगे चलते हैं। अब रस्ट जो होती है यानी जंग जिसे बोलते हैं, इसे तीन चीजें चाहिए होती हैं, बताओ इनमें से क्या चाहिए होती है, फटाफट से बताओ। आयरन, नाइट्रोजन या मॉइस्चर। चलो बहुत बढ़िया। Sheet, steel, iron, oxygen. Iron देखो, अगर मैं बात करूं रस्ट की तो रस्टिंग हमेशा आयरन के केस में बोलते हैं, याद रखना। जो कोरोजन होता है ये एक जनरल टर्म है सभी मेटल्स के लिए, लेकिन अगर ये आयरन के लिए मैं इस्तेमाल करूंगा तो मैं इसे रस्टिंग बोलूंगा, तो मुझे आयरन तो पक्का चाहिए, यानी आयरन इसमें नहीं है, हटा दो। अब बचे ये तीनों, आयरन के साथ साथ ऑक्सीजन और मॉइस्चर यानी नमी, ये दो चीज़ें बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अच्छा मुझे एक आंसर बताओ, येस और नो में आंसर बताना, ज़्यादा मेहनत नहीं करेंगे। अगर सिर्फ मॉइस्चर गायब कर दूं और ऑक्सीजन दे दूं, क्या रस्टिंग होगी, येस और नो?
आयरन भी दे दिया, ऑक्सीजन भी दे दिया, क्या रस्टिंग होगी? सिंपल येस और नो लिखो फटाफट से बताओ। रस्टिंग बिल्कुल भी नहीं होगी, let me be very clear, rusting नहीं होगी। तीनों ही चीजें चाहिए होती है रस्टिंग होने के लिए, रस्टिंग नहीं होगी, बिल्कुल सही। इसका आंसर होगा iron, oxygen and moisture for your reference. Marble cancer क्या है? ये मार्बल कैंसर जो एसोसिएटेड है ना, ये आपका ताजमहल से एसोसिएटेड है। पीछे काफी टाइम पहले कुछ न्यूज़ भी आपने इस पे सुनी होगी, ताजमहल है या जितने भी मॉन्यूमेंट्स हैं आपके वो एसो-, वो मार्बल कैंसर से जूझ रहे हैं। इसका मतलब ये है जो एसिड रेन होती है, जो एसिड रेन होती है उसके केस में क्या होता है, जो, अ, एसिड आता है बारिश के साथ साथ, यानी जो गैसेस होती हैं उसकी वजह से कोरोजन यानी खराब हो जाता है मार्बल। इस केस को बोलते हैं marble cancer. Disease in animals नहीं, कैंसर इन ह्यूमन नहीं, सॉइल डिग्रेडेशन नहीं। इसका आंसर है आपका corrosion of marble due to acid rain. अब ये सवाल बहुत ही बढ़िया है, इस पे स्टार बना रहा हूं, ये सवाल बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। मेटल ऑक्साइड्स कैसे होते हैं, क्या ये बेसिक होते हैं, क्या ये एसिडिक होते हैं? पीडीएफ मयंक आपको टेलीग्राम ग्रुप पे हमारे मिल जाएगी, प्रतियोगिता मंत्र आप सर्च करके उसे ज्वाइन कर सकते हो, वहां पे इस सेशन के साथ बाकी सेशन की भी आपको पीडीएफ मिल जाएगी। बेसिक होते हैं, बिल्कुल सही। सवाल को थोड़ा सा पलटता हूं, नॉन मेटेलिक ऑक्साइड या नॉन मेटल के जो ऑक्साइड्स होते हैं वो कैसे होते हैं, एसिडिक होते हैं या बेसिक होते हैं? ए एसिडिक या बी बेसिक, बस इतना बता दो, बाकी बातें नहीं करेंगे। चलो बढ़िया, एसिडिक या बेसिक। नॉन मेट, देखो मेटल ऑक्साइड का याद रखना, मेटल ऑक्साइड बेसिक होते हैं, जो नॉन मेटल के ऑक्साइड होते हैं वो एसिडिक होते हैं। कॉपी में नोट कर लो, वेरी इंपॉर्टेंट। आगे चलो, नॉन मेटेलिक ऑक्साइड, जो मेटेलिक ऑक्साइड होते हैं वो बेसिक इन नेचर होते हैं। ये सवाल क्या मैं कह सकता हूँ रिपीटेड है, येस और नो? बस पहले तो इतना बताओ, क्या SSC ने खुद ही इसका आंसर हमें दे रखा था पहले से? अगर हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को फॉलो करने वाले ईमानदारी से इंसान हैं तो हम इसका आंसर ऑलरेडी जानते हैं SSC के द्वारा ही। इलेक्ट्रॉन किसने डिस्कवर करा? जे जे थॉम्सन ने। अब कभी वो पूछेगा जी जे जे थॉम्सन ने क्या डिस्कवर करा, इलेक्ट्रॉन है, बात तो वही है, अगर कॉन्सेप्ट पकड़ लिया समझो सब कुछ पकड़ लिया। Law of octaves says that if the chemical elements are arranged according to increasing atomic weight. अब यहाँ पे पहले समझ लो इस सवाल को, आंसर जानने से ज़्यादा ज़रूरी इसका मतलब है। यानी अगर मैंने एटॉमिक वेट के हिसाब से सबको अरेंज कर लिया, इस हिसाब से, इस हिसाब से मैंने सबको अरेंज कर लिया ऐसा कुछ, तो जो सेम होंगे फिजिकल केमिकल प्रॉपर्टी वो हर कितने एलिमेंट के बाद आएंगे, कितने एलिमेंट के बाद आएंगे। अब यहाँ पर लोग ढूंढते हैं आठ को, ये तो SSC ने मेहरबानी करी यहाँ पे आठ नहीं लिखा, अगर आठ लिख देता ऑक्टेव देखते ही हम आठ पे टिक करते, लेकिन आठ इसका गलत आंसर होगा। एट्थ, एट्थ है यानी हर सात के बाद, हर सात के बाद यानी हर आठवां, एट्थ यानी after every seven elements, every seven elements जो होगा वो फिजिकल प्रॉपर्टी जो होंगी दोबारा घूम घूम के सामने आएगी। सेवन आंसर होगा, बिल्कुल सही। थर्ड ऑप्शन सेवन इसका आंसर होगा। जिसे भी नहीं समझ आया होगा ध्यान से देखो। इन हिज पीरियोडिक टेबल, बढ़िया सवाल है और ये अपने आप में बहुत बड़ा भी सवाल बनता है। मेंडलीव जो था उसने कौन से एलिमेंट को जगह नहीं दे पाया था? इनमें से कौन सा ऐसा है जिसे वो जगह नहीं दे पाया था? ऑक्सीजन, कार्बन, नाइट्रोजन, हाइड्रोजन। सात के बाद का मतलब ये कि हर eighth, every eighth element will be having similar properties, यानी बीच में कितने होंगे? सात। हाइड्रोजन, हाइड्रोजन के साथ पंगा क्या था? हाइड्रोजन के पास एक था, अब इसे ये समझ नहीं आ रहा था कि मैं इसे हाइड्रोजन प्लस मानूं या हाइड्रोजन माइनस मानूं, यानी अगर ये दे देगा, ये हैलोजन से भी मैच कर रहा था, यानी आखिरी वाले से जो पहले वाले होंगे, यानी इन्हें एक की कमी है, हम कह सकते हैं इस पे एक फालतू है, जी हाँ फालतू है, इस पे एक की कमी है, जी हाँ कमी है, तो इस वजह से कंफ्यूजन ये बना रहा था और ये अभी भी कंफ्यूजन आप कह सकते हो पूरे तरीके सॉर्ट नहीं हुआ, लेकिन फिर भी हम अपना काम आसानी से बना सकते हैं। हाइड्रोजन इसका आंसर होगा। मेंडलीव जो है वो करेक्ट पोजिशन हाइड्रोजन को नहीं दे पाया था, बिल्कुल सही आंसर है। आगे चलते हैं। What is the dominant chemical present in vinegar? Vinegar का पहले तो मुझे हिंदी मतलब बताओ, हिंदी में क्या बोलते हैं विनेगर को? विनेगर को हिंदी में क्या बोलते हैं? फिर मुझे आंसर बताओ, malic acid, ethanoic acid, sulphuric acid या फिर फॉर्मिक एसिड। अगर हिंदी मतलब पता है, सिरका मेरे पास आंसर आया C H three C W H, acetic acid, सिरका। अब देखो सिरका जो होता है वो खट्टा होता है, लेकिन वो बहुत ज़्यादा खट्टा भी नहीं होता भाई, आपके खाने की चीज़ों में डलता है, तो ये सल्फ्यूरिक एसिड तो नहीं होगा। मैलिक एसिड हमने ऑलरेडी पढ़ लिया, एप्पल से जुड़ा है, फॉर्मिक एसिड जुड़ा है एंटीबाइट से, ऑब्वियसली इथेनॉइक एसिड ही बचा है, यही आंसर होगा। और वैसे भी ध्यान रखो विनेगर से एसोसिएटेड एक और होता है एसिडिक एसिड भी कभी कभार ऑप्शन में देखने को मिलता है, ध्यान रखना एसिडिक एसिड भी ऑप्शन में आपको देखने को मिलता है। इथेनॉइक एसिड होगा इसका सही answer. What is the popular name of ascorbic acid? ये सवाल भी रिपीट है, ये सवाल रिपीट है, केमिस्ट्री का भी सवाल बनता है, इसी वजह से मैं यहाँ पे आपको डिस्कस करा रहा हूँ। विटामिन सी जो है उसे एस्कॉर्बिक एसिड के नाम से भी जाना जाता है और ये पाया जाता है खट्टी चीज़ों में, सिट्रस फ्रूट्स में, जैसे कि आंवला है, नींबू है, इन सब चीज़ों में ये पाया जाता है। क्या ये मिल्क के अंदर पाया जाता है? सिंपली येस और नो में मुझे आंसर दो, क्या ये मिल्क के अंदर पाया जाता है?
मिल्क के अंदर ये नहीं पाया जाता, keep this in mind, milk के अंदर जो सिट्रिक एसिड है वो नहीं पाया जाता। नो होगा इसका सही आंसर, मिल्क के अंदर ये नहीं पाया जाता। एस्कॉर्बिक एसिड का जो पॉपुलर नेम है वो विटामिन सी है। ये सवाल रिपीट है, इस पर ज़्यादा टाइम नहीं लगाएँगे। विनेगर का क्या दूसरा नाम होता है? इथेनॉइक एसिड होता है। Explosion of crackers is an example of क्या? जो पटाखे फूटते हैं भैया, दिवाली अभी अभी गई है तो ये सवाल आपको पता होना चाहिए क्या होगा। आ, दिवाली अभी अभी गई है, एक्सप्लोजन ऑफ क्रैकर्स जो है वो इनमें से क्या है? प्रेसिपिटेशन है, प्रेसिपिटेट बनता है, डिकम्पोज होती है कोई चीज़, इवेपोरेट होती है कोई चीज़, या कंबस्ट होती है कोई चीज़, जलती है। कंबशन होगा इसका आंसर। जिसे नहीं पता फटाफट से कॉपी पेन उठाओ, यहीं पे चीज़ों को निपटाते चलो। फ्यूचर में वीडियो देखूंगा, फ्यूचर कुछ नहीं, फ्यूचर में और भी मैंने आपको बहुत कुछ पढ़ाना है, तो इसलिए अभी चीज़ों को निपटाते चलो। कंबशन इसका आंसर होगा, कंबशन होता है, कीप दिस इन माइंड। आगे चलते हैं। अ ट्रेडिशनल बैटरी, ये देखो कुछ सवाल ऐसे हैं जो हम केमिस्ट्री के साथ साथ बायोलॉजी, कुछ सवाल फिजिक्स इंटर रिलेटेड है। जीएस की यही खास बात है कि आप कहीं से भी पढ़ो, ज़्यादा पढ़ लो कम मत पढ़ो, दो बार सवाल को पढ़ लो, चीज़ों को मिस मत करो बस। बैटरी में कौन सा एसिड होता है, इस पिछली बार मैंने आपको बताया था, इस बार आप मुझे इसका आंसर दोगे। Sodium bicarbonate, sulphuric acid, ethanol या इथाइलिन ग्लाइकोल। ये सल्फ्यूरिक एसिड इसका आंसर होगा। जो स्टार्टिंग से जुड़ा हुआ है सेशन में उसे बात पता होगी, हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं चीज। सल्फ्यूरिक एसिड एक स्ट्रॉन्ग एसिड है, H two S O four. Which of the following acids is present in ant bites? Ant bite जो होती है, क्या ये हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं? जी हाँ। इसका मतलब ये है कि कुछ सेट्स के बाद, कुछ क्वेश्चंस के बाद हमें ये पता लग रहा है the pattern is you know repetitive, repeat हो रही हैं चीज़ें। इसी तरीके अगर आप पूरे पूरे सेशन को लगा के जाओगे, जो आगे आने वाले टाइम में भी मैं आपको सेशन कराऊंगा, बहुत ज़्यादा फायदा होगा। आंट बाइट के केस में फॉर्मिक एसिड आप याद रखना, फॉर्मिक एसिड जो होता है वो आंट बाइट या इंसेक्ट्स बाइट्स जो बाइट करते हैं, जनरली छोटे इंसेक्ट जो होते हैं, फॉर्मिक एसिड उनमें पाया जाता है। About 70% of the sun is made of क्या? अब स, जो सन है उसमें सबसे ज़्यादा कौन सी गैस पाई जाती है? क्या वो हाइड्रोजन है, क्या वो हीलियम है? मैं आपको क्लियरली बता देता हूँ, सन जो है मेनली दो ही गैसेस से बना है, हाइड्रोजन प्लस हीलियम। यही वो गैसेस हैं जो कि एक तरीके से सन को एनर्जी प्रोवाइड करती है। हाइड्रोजन या हीलियम याद रखना, बहुत लोगों को हीलियम आंसर लगता है, हाइड्रोजन सही आंसर होगा। करीब करीब पैंसठ से सत्तर परसेंट, सेवेंटी परसेंट जो आपका है हाइड्रोजन पाया जाता है सन के अंदर। Hydrogen would be the correct answer.
What is the dominant chemical present in detergent powder? जो कपड़े धोने का पाउडर होता है, जो सरफ जिसे आप बोलते हो, इनमें से क्या उसके अंदर पाया जाता है? अब देखो एलिमिनेशन मेथड लगाओ, कैल्शियम कार्बोनेट तो नहीं होगा, कैल्शियम कार्बोनेट तो एक अलग चीज हो गई। सोडियम कार्बोनेट हो सकता है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड बिल्कुल भी नहीं होगा, एसिड नहीं होगा, कपड़े बिल्कुल जल जाएंगे। सोडियम एल्काइल सल्फेट ये भी नहीं होगा। सोडियम कार्बोनेट पाया जाता है, ये ध्यान में रखना। सोडियम कार्बोनेट जो है ये पाया जाता है आपका किसके अंदर, जो डिटर्जेंट पाउडर होता है उसमें सोडियम कार्बोनेट पाया जाता है। नहीं पता अभी नोट कर लो, बहुत बार ये सवाल रिपीट होता है। What is the chemical name of the deadly poison cyanide? Very important question. Elimination method लगा दो सिर्फ, नहीं पता जाने दो, बस ये देखो क्या क्या नहीं हो सकता, इनमें से क्या क्या नहीं हो सकता। सल्फ्यूरिक एसिड क्या साइनाइड होता था? नहीं होता था। HCl तो बिल्कुल नहीं होता। नाइट्रिक एसिड फर्टिलाइजर वाला ये भी इतना ज़्यादा स्ट्रांग नहीं है, नहीं हो सकता। प्रूसिक एसिड नोट करो फटाफट से कॉपी में, साइनाइड आगे लिखो प्रूसिक एसिड, प्रूसिक एसिड और साइनाइड नोट करो, आगे चलते हैं। प्रूसिक एसिड इसका सही आंसर होगा। जो केमिकल नेम है साइनाइड का वो प्रूसिक एसिड है। What is a dominant, ये क्वेश्चन रिपीट है डिटर्जेंट पाउडर वाला, इसे ज़्यादा टाइम इसमें नहीं लगाएंगे। सोडियम कार्बोनेट इसका सही आंसर होगा, अभी डिस्कस करा है हमने। ये बढ़िया सवाल है भाई। Dash gases trap heat in the atmosphere which makes earth warmer causing global warming. ये आप चाहो ज्योग्राफी में मान लो, चाहो आप आप मान लो एनवायरनमेंट में, चाहो आप मान लो science में, लेकिन ये सवाल इंपॉर्टेंट है। बताओ भाई फटाफट, कौन सी गैसेस हैं? क्या नोबल गैसेस है? नोबल गैसेस तो नाम में ही नोबल है, शरीफ सी गैसेस है, बिल्कुल पंगा नहीं करती। ग्रीन हाउस गैसेस, आपने ग्रीन हाउस गैसेस के साथ साथ ग्रीन हाउस इफेक्ट भी एक नाम सुना होगा। ग्रीन हाउस इफेक्ट जो होता है वो यही होता है कि जो गैसेस होती है वो अंद, जो हीट अंदर आ जाती है, बाहर नहीं जा पाती, जिसकी वजह से जो गर्मी है वो अंदर ट्रैप हो जाती है। यही सेम प्रोसेस लगता है जब आप गाड़ी के अंदर शीशे बंद होते हैं और कोई गर्म दोपहर होती है तो गाड़ी के अंदर जो होती है बहुत ज़्यादा हीट होती है बाहर के कंपैरिजन में, उसमें भी आप ग्रीन हाउस इफेक्ट का रोल मान सकते हो। Nitrous oxide is the chemical name of क्या? नाइट्रस ऑक्साइड इनमें से किसका केमिकल नेम है? याद करो हाउसफुल मूवी जरूर देखी होगी, उसमें भी ये आप सुना होगा पक्का पक्का, वैसे भी काफी फेमस है। फायर एक्सटिंग्विशर, मॉस्किटो रिपेलेंट मच्छर भगाने वाला, टीयर गैस आंसू गैस नहीं, लाफिंग गैस, लाफिंग गैस जो है ये नाइट्रस ऑक्साइड का केमिकल नाइट्रस ऑक्साइड जो है इसी का केमिकल नेम है। लाफिंग गैस के नाम से जनरली इसे बोला जाता है। लाफिंग गैस इसका सही आंसर होगा। नहीं पता अभी नोट करो अपनी कॉपी में।
Identify the element that is most prolific in the crust of the earth. सबसे ज्यादा क्या पाया जाता है? कंफ्यूजन मैं मिटा देता हूं, नाइट्रोजन या ऑक्सीजन, ऑप्शंस को छोड़ दो, नाइट्रोजन या ऑक्सीजन, ये ऑप्शन है। मान लो एक लिख देता हूं मैं सिलिकॉन, चलो सिलिकॉन आया है सर्वेश का आंसर, खुशबू का आया है, ऑक्सीजन मोहम्मद का आया है, ऑक्सीजन अर्चित का आया, सिलिकॉन। फटाफट से बताओ नाइट्रोजन, ऑक्सीजन या सिलिकॉन? ऑक्सीजन। यहां पर एक चीज ध्यान रखना, मैं आप अभी बताता हूं प्रसन्नजीत, पूरा चीजें मैं डिकोड करके आपको दूंगा। सिलिकॉन जो है, आप मुझे बताओ सिलिकॉन अगर आप सैंड सॉइल को एसोसिएट कर दो तो क्या मैं कह सकता हूँ आप एस आई ओ टू बोलना चाह रहे हो, उसमें भी सोचो सिलिकॉन है तो ऑक्सीजन भी है। अल्टीमेटली जो ऑक्सीजन है वो सबसे ज्यादा होती है क्रस्ट में, ये चीज ध्यान देना। This is not about atmosphere. Atmosphere के केस में जो आप आंसर देते हो वो नाइट्रोजन का देते हो। देखो जो चीज़ नहीं आती, सबसे बढ़िया बात यह है कि वो आपको सीखने का मौका मिल रहा है। एग्जाम में मार्क्स कटते हैं या बिना मार्क्स कटे आपको कोई चीज़ सीखने को मिल रहा है, तो you should you know take this session very seriously for your career. Oxygen होगा इसका सही आंसर। क्रस्ट में सबसे ज़्यादा ऑक्सीजन पाई जाती है, ध्यान रखना। नाइट्रोजन, अगर क्रस्ट को काट के एटमॉस्फेयर लिखता हूँ, नाइट्रोजन होगा उसका सही आंसर। आगे चलते हैं। The process of change from liquid to gas is called. Liquid से गैस जा रहे हो, पैटर्न समझो ध्यान से, solid to liquid to gas, आराम से दिमाग लगाओ फिर बताओ। Solid to liquid to gas. Prasanjit नहीं, एल्यूमिनियम और सिलिकॉन जो आप मुझे बता रहे हो वो होता है, लेकिन सबसे ज्यादा ऑक्सीजन ही होता है। और एक और चीज ध्यान देना, ये आपकी बात कोर या मेंटल की नहीं कर रहा, यहाँ पे हम क्रस्ट की बात कर रहे हैं। आप इस चीज को एक बार आराम से समझो, रिसर्च करो, आपको डेफिनेट बेसिस पे इसकी इंफॉर्मेशन पूरी मिल जाएगी। अब यहाँ पे जा रहे लिक्विड टू गैस यानी वेपराइजेशन। सॉलिड टू लिक्विड जाओगे क्या बोलोगे? सॉलिड टू लिक्विड जाओगे आप मेल्टिंग कर रहे हो। सॉलिड टू गैस जाओगे, इस हिसाब से चीज़ों को डिकोड करो। सॉलिड टू गैस जाओगे सब्लिमेशन बोलोगे। क्यों ना सिंपल सभी चीज़ों को एक साथ पढ़ लिया जाए, बात ही खत्म। आगे चलते हैं। अच्छा एक और आंसर बताओ, गैस टू लिक्विड जा रहे हो क्या आंसर दोगे मुझे? इसका आंसर बताओ जिसपे मैंने वन लिखा है, जिसपे मैंने वन लिखा है इसका आंसर बताओ, गैस टू लिक्विड। हो सकता है ऑप्शन में ही कहीं आपको दिख जाए, फटाफट से बताओ।
कंडेंसेशन, बहुत बढ़िया, शाबाश। इसका आंसर लिक्विड टू गैस वाले का वेपराइजेशन होगा। In 2015, aircraft maker Boeing developed a metal called dash which is which is lighter than air and stronger than steel. Very important, ये आप करंट अफेयर्स में मानो, जिसमें मानना है उसमें मानो, लेकिन भैया ये पता होना चाहिए। इरिडियम, टाइटेनियम, मॉलिब्डेनम। अब ये देखो कि इनमें से ऐसा कौन सा है जो आपने नहीं सुन रखा। इरिडियम, टाइटेनियम, मॉलिब्डेनम, माइक्रोलैटिस। ये जो माइक्रोलैटिस है ये डेवलप करा है, ये एक्चुअल में हवा से भी हल्का है। आप अगर गूगल इस वर्ड को करोगे तो आपको उसमें दिखेगा एक छोटा सा इस टाइप से एक ऑब्जेक्ट बनाया है बोइंग ने, जिसे फ्यूचर टेक्नोलॉजी में और जो आपकी करंट टेक्नोलॉजी है डेफिनेटली इस्तेमाल करा जाएगा, क्योंकि स्ट्रॉन्ग है स्टील से और हल्का है। हल्का होने से क्या है, ओवरऑल जो मास चीज़ों का बनेगा, जो वेट बनेगा, वो बहुत ही हल्का बनेगा। आई होप पॉइंट समझ आ गया होगा। अच्छा, सभी लोग मुझे एक बार बताओ ईमानदारी से कि सेशन में कुछ सीखने को मिला है नहीं मिला। अभी बहुत कुछ मैंने और भी डिस्कस करना है। एक चीज़ हमेशा ध्यान रखना कि सेशन को पूरा अटेंड करा करो from the starting to the end, क्योंकि यहाँ पर मैं जो मैं आपको चीज़ें कराने वाला हूँ ये एग्जाम में घूम फिर के आपको देखने को मिलेगी ही मिलेगी। और इसी टाइप से एक और चीज़ अपनी ध्यान में रखो, तैयारी को रोकना बिल्कुल नहीं है अगले कुछ महीने, कीप दिस इन माइंड। जो ट्रेडिशनल बैटरी है, जो ट्रेडिशनल बैटरी है, इसके साथ साथ एक और चीज़ ध्यान से सुनो कि जिसने भी टेलीग्राम ज्वाइन नहीं करा है, कमेंट सेक्शन में लिंक आ रहा है आपके पास, उसे ज्वाइन कर सकते हो। सारी पीडीएफ 100% फ्री है, ज्वाइन करने में भी कोई आपका चार्ज नहीं, बस टाइम देना है और इन्फॉर्मेशन लेनी है। कौन सा केमिकल पाया जाता है? सल्फ्यूरिक एसिड पाया जाता है आपका ट्रेडिशनल बैटरी के अंदर। जे जे थॉम्सन भैया फटाफट से आंसर दे दो, मैं कुछ नहीं कहूंगा, मुझे आपसे आंसर चाहिए। चलो बढ़िया है, बढ़िया है खुशबू, इसी टाइप से सीखते रहो। बताओ भाई फिजिक्स में इन्हें मिला है, किस चीज में मिला है, कैसा मिला है, फटाफट से डिकोड करके आंसर दो। Electron would be the correct answer. Electron बिल्कुल सही आंसर है, इलेक्ट्रॉन के लिए इन्हें मिला था। बेसिकली इन्होंने conduct-, conduction of electricity by gases.
Unacademy Plus का जो सब्सक्रिप्शन फी है वो बढ़ाया जा रहा है। इसके अलावा ये जो डिस्काउंट कोड है PMYT, ये पूरे Unacademy पर वैलिड है, चाहे आप UPSC, SSC, bank, railway, CDS, NDA, state PSC exams, UGC, IIT, NEET, किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, बस आप अपना एग्जाम चूज करिए, गेट सब्सक्रिप्शन करिए, PMYT apply करिए, आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा। डिस्काउंट की चिंता आपको बिल्कुल भी नहीं करनी है। कोड नोट कर लीजिए अपनी कॉपी में, PMYT, PMYT apply करना पूरा Unacademy पर किसी भी एग्जाम की अगर तैयारी कर रहे हो तो।